हेलो, ओके, आवाज़ क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है, ओके ठीक है। नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका। और आज की डेट में आपको मैं दूसरी क्लास देने जा रहा हूँ, पेपर नंबर 20 करने जा रहे हैं हम। बहुत ही अच्छी बात है ये, जैसा कि आपके कमेंट्स थे, कईयों के कमेंट्स थे कि सर REET आप Grade3rd को छोड़ के भाग गए, आप भी है ना सिर्फ अपना फ़ायदा देखते हो। मैं अपना फ़ायदा बिल्कुल नहीं देख रहा हूँ। और एक दिन के अंदर जो दो दो क्लासेस तैयार करना, चा-, ये 4 घंटे की क्लासेस नहीं होती है, बल्कि 4 घंटे के डबल लगते हैं, तब जाकर क्लास तैयार होती है। मेहनत की कदर करें। और मैं ज़रूर आपसे कहूँगा कि आप लाइक एंड शेयर ज़रूर करें दोस्तों, व्हाट्सअप स्टेटस ज़रूर लगाएं, कई तो बिना कहे लगाते हैं, लेकिन आपसे मैं कहूँगा कि मेरे कहने के का मान भी रखें, आप रखते भी हैं, ऐसी बात नहीं है, और आप मेरा रखते हैं तब मैं आप लोगों के लिए मान रखता हूँ। क्लासेस नहीं आने के पीछे कोई टेक्निकल कारण होता है, इस बात को ध्यान रखें। दूसरा, मैंने कारक टॉपिक जो है वो अपलोड कर दिया था, ठीक है, आप उसे देखें, अच्छी क्लास है, नहीं आते हैं तो ज़रूर देखें, उसमें कुछ नई चीज़ें बताई हुई है। नंबर एक, कुछ स्टूडेंट्स उसे मैसेज कर रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं, सर वाच्य करवा दो, सर ये करवा दो। अरे जो क्लासेस मैंने डाल दी, वाच्य मैंने करवा दिया, अब कोई एक एक स्टूडेंट के लिए अलग अलग थोड़ी करवाऊंगा। आप थोड़ा यूट्यूब चेक तो कीजिए, आप NDC CLASSES चेक कीजिए, फिर इसके वीडियोस में जाइए। क्या करना है सबसे पहले स्टेप, पहले NDC CLASSES सर्च कीजिए, फिर जब आ जाए चैनल तो उस चैनल पे क्लिक करें, और फिर जब वहां पे लिखा होता है वीडियोस, इस वीडियोस पे क्लिक करेंगे तो मेरे क्लासेस जो हैं वो क्रमबद्ध रूप से मिल जाएगी। उसमें देख लीजिए वाच्य है, और वाच्य NARENDRA DAN CHARAN करोगे तो भी आ जाएगा। थोड़ा सा कष्ट तो आपको करना पड़ेगा। अब मैं सबको अलग-अलग लिंक तो भेजने से रहा, आप थोड़ा देखा करें। कार्य करवा दिए। शब्द शक्ति जो है कल की डेट में शब्द शक्ति ही कराऊंगा, कल पेपर नहीं लूंगा, केवल शब्द शक्ति करवाऊंगा कल, ठीक है ना। कल मैं केवल शब्द शक्ति ही करवाऊंगा, समझ रहे हो, ही निपात लगा दिया मतलब जोर देके कह रहा हूं। चलिए तो हम 20 नंबर पेपर करने जा रहे हैं, बहुत ही अच्छा पेपर है। इसका सिलेबस मैंने थोड़ा लेट डाला है, मगर सिलेबस डालने की जरूरत भी नहीं पड़ती। क्यों नहीं पड़ती? क्योंकि बहुत सी चीजें जो हमें अब तो रिवीजन का दौर चल रहा है, हम पढ़ चुके हैं। आज तो करंट जी के एक तरह का जो जनगणना के क्वेश्चन ज्यादा रहेंगे, जनगणना जनसंख्या के क्वेश्चन, तो हमारे पढ़ा हुआ मैटर है। आपको 2-3 घंटे मैंने टेलीग्राम पे सूचित कर दिया था, रिवीजन के लिए आपको मिल गए थे, इससे ज्यादा जरूरत भी नहीं है, ठीक है। चलिए तो पहला क्वेश्चन हम स्टार्ट करते हैं। माँ सरस्वती का नाम लेकर वंदे वाणी विनायक को। सबसे पहले माँ सरस्वती की पूजा करनी चाहिए। हाँ जी, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है पहला। आप देखें कि वर्ष 2011 की जनसंख्या के अनुसार निम्नलिखित में से राज्य के जिले जो हैं, राज्य के जिलों का कौन सा समूह लिंगानुपात का अवरोही क्रम, इस पर गौर नहीं करेंगे स्टूडेंट्स, याद होगा गलती करके आ जाएंगे। ये वो 150 में से जो 20 हाउ होते हैं ना, ये एक हाउ है। कैसे बताता हूं, देखिए कईयों को तो उत्तर याद आ गया होगा, कईयों ने तुक्का लगा दिया होगा। उत्तर जिनको याद आ गया उनको ये पता है कि वो जो जिले हैं वो चार एक जिले हैं, उनमें एक तो धौलपुर है, जैसलमेर है, करौली और भरतपुर है, तो ये जिले हैं और यही चार जिले यहाँ पर हैं। क्रम की बात आएगी तब क्रम स्टूडेंट्स को याद क्या आएगा, ये क्रम याद आएगा। मैं बताता हूं क्यों याद आएगा। ये याद इसलिए आएगा, देखो दोस्तों, अगर आपसे पूछा कि भाई, आ, न्यूनतम लिंगानुपात वाले जिले बताओ, तो आप क्या बताओगे? ए बी सी डी, ये चार जिले हैं, तो इसमें है दो, इसमें है तीन, इसमें है चार, इसमें है पांच, इस तरह से हम बताते हैं। बताते हैं कि नहीं बताते हैं? बिल्कुल। अगर यह प्रश्न आपसे पूछता कि न्यूनतम लिंगानुपात वाले जिलों को बताइए, तब इसका उत्तर ए ही राइट होता, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन इसने क्या पूछा कि न्यूनतम लिंगानुपात वाले जिलों को अवरोही क्रम में बताओ, तब इसका उत्तर क्या हो जाएगा? डी सी बी ए, अवरोही यानी घटते क्रम में, यानी पांच चार तीन दो, तब इसका क्या हो जाएगा? डी सी बी ए, यानी सेम इसका उल्टा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? धौलपुर, जैसलमेर, करौली, भरतपुर। इसका राइट उत्तर क्या होगा? ये होगा। अब ये चीज अपने समझ से बाहर हो जाती है, सबसे बड़ी बात यह है। अब इसका कितना है? देखो इसका है आठ सौ छियालीस, इस जैसलमेर का कितना है आठ सौ बावन, करौली का कितना है आठ सौ इकसठ, भरतपुर का शायद आठ सौ अस्सी है क्या? भरतपुर का थोड़ा देख लेना, भरतपुर का आठ सौ अस्सी है या इसी के आसपास है, मेरे ख्याल से यही होना चाहिए, भरतपुर का आठ सौ अस्सी, ठीक है। और फिर शायद गंगानगर है आठ सौ सतासी के आसपास है। तो ये हो गए चार जिले। तो याद रखना इस अवरोही और आरोही के पचड़े में को समझना। निम्न में से असंगत छांटिए। न्यूनतम ग्रामीण लिंगानुपात वाला जिला धौलपुर आठ सौ इकतालीस, राज्य का नगरीय लिंगानुपात नौ सौ इकतालीस, सर्वाधिक ग्रामीण लिंगानुपात वाला जिला पाली एक हजार तीन, राज्य ग्रामीण लिंगानुपात नौ सौ तीस। तो असंगत को छांटिए, देखते हैं, बताओ आप इसमें असंगत कौन सा है, बताइए कौन सा असंगत है। देखते हैं इस क्वेश्चन, ये क्वेश्चन मैंने जानबूझ के इसमें एक ट्विस्ट रखा है, देखते हैं आप में से कितने स्टूडेंट पहचानते हैं। आप तैयारी कर रहे हो ना, तो स्मार्ट स्टडी कैसे कर, चलिए आपको उत्तर मिल गया होगा। देखिए न्यूनतम ग्रामीण लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? धौलपुर है, बिल्कुल सही आंसर है इसका, कोई गलती नहीं है इसमें। और अगर आपसे ये ग्रामीण की जगह अगर आपसे शहरी पूछ ले, क्या पूछ ले? शहरी, तो शहरी है जैसलमेर। शहरी कौन सा है? जैसलमेर है, जिसका है आठ सौ सात, ठीक है। आगे चलते हैं, राज्य का नगरीय लिंगानुपात नौ सौ इकतालीस गलत है, नौ सौ चौदह है। कितना है? नौ सौ चौदह है। सर्वाधिक ग्रामीण लिंगानुपात वाला जिला पाली एक हजार तीन, बिल्कुल सही बात है, ये इसमें कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल सही है। लेकिन अगर आपको ग्रामीण की जगह फिर से शहरी पूछ ले तो कौन सा है? तो है टोंक। कौन सा है? टोंक। और टोंक का कितना है? आठ सौ पिचासी। कितना है? आठ सौ पिचासी। आगे देखते हैं, राज्य ग्रामीण लिंगानुपात नौ सौ तीस बिल्कुल गलत है, नौ सौ तैंतीस है। यानी इसके अंदर दो वो गलत हैं, नगरीय और ग्रामीण दोनों के दोनों ऑप्शन गलत है, बी भी गलत है और डी भी गलत है, ठीक है। तो मैं आपको बता रहा हूं, हालांकि ये प्रश्न ऐसा डिलीट होता है मैं मानता हूं, लेकिन अपने तो जांच करना था कि आपको दोनों को पता था या नहीं था, तो इन दोनों में से दोनों ही गलत हैं। क्लियर बात है? आगे चलते हैं। अब कई बार क्या होता है, ध्यान जाता नहीं है, ठीक है। टाइपराइटर को तो मैंने नौ एक चार ही दिया होगा, उसने चार एक कर दिया, मेरा ध्यान गया नहीं, फिर कहते हैं सर आप गलत बता रहे हो, शहरी भी तो गलत है, आपका प्रश्न गलत है। तो ये पकड़ में आ जाता है, कई बार पकड़ में नहीं आता, इतना ही अंतर रहता है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किन जिलों में शिशु लिंगानुपात, शिशु लिंगानुपात 930 या फिर क्या है उससे अधिक है, 930 है या फिर उससे अधिक है। बांसवाड़ा, भीलवाड़ा, प्रतापगढ़, उदयपुर, इसमें किसमें 930 या फिर उससे अधिक है बताओ देखें। बहुत बढ़िया, शिशु लिंगानुपात जो है वो 930 से अधिक है, ये पूछ रहा है। हाँ ठीक है, तो वो है दोस्तों एक तो बांसवाड़ा और एक प्रतापगढ़। कौन कौन से हैं? बांसवाड़ा और प्रतापगढ़। क्या होगा? एक और तीन। देखो सारे डाटा मैं यहां नहीं बताऊंगा, सारे डाटा मैं यहां नहीं बताऊंगा, समझ गए आप बात? बांसवाड़ा और प्रतापगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से राज्य का वह जिला जिसका लिंगानुपात 2011 समस्त राज्य के औसत लिंगानुपात से क्या है? कम है। औसत लिंगानुपात जो है ना, अब राज्य का औसत लिंगानुपात कितना है? 928 है या फिर कितना है बताओ, देखें औसत कितना है, उससे कम है। वो कौन सा जिला है? तो वो है बाड़मेर। कौन सा जिला है? वो है बाड़मेर। ठीक है, आज का पूरा पेपर ही मतलब इस जनगणना जनसंख्या पर आधारित है। राजस्थान में निम्न में से किस धर्म के अनुयायियों की साक्षरता दर सर्वाधिक है? बहुत ही गजब है कि किस धर्म के अनुयायियों की साक्षरता दर जो है वो सबसे सर्वाधिक है, और वो हैं अपने कौन है? जैन भाई, जो जैन समुदाय है उनकी साक्षरता दर सर्वाधिक रहती है बाकी सभी को देखते हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, पाल किसे कहते हैं? पाल जो है वो किसे कहते हैं? आगे और भी क्वेश्चन आएंगे जनसंख्या के दिन देखते रहना। पाल किसे कहते हैं बताओ देखें। तो पाल कहते हैं जनजातियों द्वारा की जाने वाली खेती को, मीणाओं की बस्ती को, सहरियाओं की बस्ती को, भीलों की बस्ती को। और मेरे जो उदयपुर के भाई हैं वो सभी जानते हैं वो किसे बोलते हैं? भीलों की बस्ती को। किसको बोलते हैं? भीलों की बस्ती को। ग्रामीण क्षेत्रों में जो स्थापित सेवा है वो कौन सी है? ग्रामीण क्षेत्रों में स्थापित सेवा, ई मित्र, CSC, e learning, e governance. ग्रामीण क्षेत्रों में आपने बिल्कुल सही उत्तर दिया है और वो उत्तर है सी एस सी। कौन सा है? C S C. देखो एड्यू एजुसेट किस संस्था के सहयोग से प्रारंभ किया गया था? ये जो आपके वो है ना S M C, S D M C, EDUSAT, वो जो शैक्षिक प्रबंधन है उसके भी एक दो क्वेश्चन आएंगे, इस, इसके लिए क्वेश्चन लाया हूं मैं। एजुसेट जो है वो किस संस्था से संबंधित है? ISRO Ahmedabad, IGNOU Delhi, S I R T Udaipur, N C R T Delhi. एक मैं बताऊं आपको, प्रश्न आ सकता है, मुझे जहां तक लगता है ऐसा आता भी है। एक फुल फॉर्म जरूर याद करना, ये S I S I R T की फुल फॉर्म क्या है, N C R T की फुल फॉर्म क्या है, ठीक है, डाइट की फुल फॉर्म क्या है, ठीक है। और कुछ फुल फॉर्म में दोस्तों क्या होता है, ऑफ और फॉर इतना ही अंतर करके देते हैं वो, एक जगह लिख देंगे फॉर, एक जगह लिख देंगे ऑफ, ठीक है। तो ये भी थोड़ा सा एक ध्यान रखना, पढ़ पढ़ो ना पढ़ते समय। हाँ, तो ये संस्था के सहयोग से प्रारंभ, तो ये है इसरो अहमदाबाद के सहयोग से प्रारंभ है। नेक्स्ट, शिक्षण मशीन का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया?
था। शिक्षण मशीन का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? बिल्कुल बताएं देखें किसने किया था शिक्षण मशीन का। तो आपने बिल्कुल सही उत्तर दिया होगा और वो दिया है सिडनी एल प्रेसी। किसने दिया है? सिडनी एल प्रेसी ने दिया है। किसने दिया है? सिडनी एल प्रेसी। निम्न में से कौन सा एक क्रम विकास की दृष्टि से बिल्कुल सही है? मतलब विकास की दृष्टि से समझ रहे हो, पहले किसकी स्थापना हुई, फिर किसकी, फिर किसकी, फिर किसकी, इस तरह से विकास की दृष्टि से सबसे पहले ई मित्र, ई गवर्नर, आईसीटी या ई गवर्नेंस। देखते हैं कौन सा सही है विकास की दृष्टि से। देखो सबसे पहले ई गवर्नेंस, उसके बाद ई गवर्नमेंट, गवर्नमेंट। अच्छा अच्छा विकास की दृष्टि से पूछ रहा है, ठीक है ठीक है ठीक है, क्रमबद्ध पूछना है, मैंने थोड़ा सा गलत बता दिया। फिर उसके बाद आता है आईसीटी और आईसीटी के बाद आता है ई मित्र, फिर क्या आता है ई मित्र। तो चार तीन, नहीं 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 नहीं, नहीं गड़बड़ हो रही, गड़बड़ हो रही, गड़बड़ हो रही है, इसमें ऐसा नहीं होगा, इसमें होगा चार, पहले होगा ई गवर्नेंस आएगा एक नंबर पे, आईसीटी आएगा दो नंबर पे, फिर तीन नंबर पे आएगा ये, और फिर चार नंबर, यानी चार दो तीन एक, ये क्रम रहेगा इसका। कौन सा रहेगा? चार दो तीन, बिल्कुल ये सही है, अब गलत नहीं बता रहा, ये एकदम सही क्रम पे रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखो, समग्र शिक्षा अभियान के परिवारों परिव्ययों अभियान के परिव्ययों केंद्रीय सरकार कितना अंशदान करती है? केंद्र और राज्य का जब भी अनुपात पूछा जाए, चाहे उद्योग धंधे हो, कोई योजना हो, एक बात याद रखना, हमेशा केंद्र सरकार का जो अनुमान होगा ना, वो या तो 50-50 जरूर हो सकता है, ठीक है, लेकिन 90% केंद्र का हमेशा ज्यादा ही रहता है और राज्य का कम होता है। कभी भी राज्य का ज्यादा और केंद्र का कम मत करना, ये एक फैक्ट है, आप नोटिस कर लेना, ठीक है। तो 60% कितना योगदान है? 60% है। नेक्स्ट, केंद्र सरकार द्वारा सर्व शिक्षा अभियान एसएसए, तो एसएसए की फुल फॉर्म क्या है? सर्व शिक्षा अभियान तथा राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान, ये कौन सा? रमसा। रमसा का पूरा नाम क्या है? राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान एवं शिक्षक शिक्षण कार्यक्रम टीई को समन्वित कर कौन सा फ्लैगशिप कार्यक्रम प्रारंभ किया गया है? बताओ देखें। रमसा और एसएसए और टीई, इनको मिलाकर कौन सा कार्यक्रम स्टार्ट किया गया है, कौन सी फ्लैगशिप कार्यक्रम स्टार्ट किया गया है? तो अब रमसा नहीं है, अब क्या चलता है? समसा चलता है। क्या चलता है? समसा चलता है, समग्र शिक्षा अभियान है। अच्छा प्रश्न है कि नहीं है?
तो बोलो जय। किसकी? किसी की बोलो, अपने आराध्य की बोलो। समग्र शिक्षा अभियान, समसा। समझ गया? बहुत बढ़िया प्रश्न है, बहुत ही ज़बरदस्त प्रश्न है। नेक्स्ट है, शिक्षा दर्पण योजना क्या है? शिक्षा दर्पण योजना जो है, वो क्या है? प्राथमिक शिक्षा के सार्वजनिकरण की योजना, निशक्त जनों को प्रारंभिक शिक्षा प्रदान करने का कार्यक्रम है। छह से चौदह वर्ष की आयु की ग्रामीण बालिकाओं को घर के नज़दीक अनौपचारिक शिक्षा प्रदान करने की योजना है, या फिर शिक्षा से वंचित जो बालक और बालिका हैं, इनकी संख्या के सर्वेक्षण का कार्यक्रम है। आखिर ये शिक्षा दर्पण है क्या? तो याद रखें, न तो ये प्राथमिक शिक्षा के सार्वजनिकरण की योजना है, न ये निशक्त जनों के प्रारंभिक शिक्षा प्रदान करने का कार्यक्रम है, ना ये छह से चौदह आयु, कुछ भी नहीं है। ये क्या है? शिक्षा से वंचित जो बालक बालिकाओं की संख्या के सर्वेक्षण का कार्यक्रम है। ये लगभग तीन चार सालों से चल रहा है। जो वंचित बालक बालिका हैं, उनको रिपोर्ट मानी जा, मांगी जाती है और रिपोर्ट मांगने के बाद में उनका डाटा निकाला जाता है और किस पंचायत में कितने बच्चे शिक्षा से वंचित रह रहे हैं। आपको पता है वो उजियारी जो पंचायत घोषित करते हैं, उजियारी पंचायत, वो इसी आधार पर करते हैं कि यहाँ पर एक भी बच्चा जो है वो स्कूल से वंचित नहीं है। ये बहुत मेन रोल होता है उजियारी पंचायत के दौरान। नेक्स्ट है आरटीई 2009 जो आरटीई 2009 है, उसके अनुसार छठी कक्षा से आठवीं कक्षा हेतु छात्रा और शिक्षक अनुपात, छात्र शिक्षक अनुपात कितना होना चाहिए? सबसे पहले मैंने कल आपको बताया था, जो दिव्यांग विद्यार्थी होते हैं, वो दिव्यांग विद्यार्थी पर एक विशेष शिक्षक होता है, वो कितने पर होता है बताओ देखें, क्या बताया था कल की क्लास में ही? तो वो बताया था आपको, मैंने बताया ही नहीं था शायद आपको, अब बता रहा हूँ, पंद्रह पर एक, जो दिव्यांग जो शिक्षक वगैरह होते हैं ना, दिव्यांग, याद रखना दिव्यांग पर होते हैं पंद्रह पर एक, पंद्रह बच्चों पर एक। अभी शायद सितंबर अक्टूबर में शायद कुछ बदलाव हुआ है तो याद रखना इस चीज को, दिव्यांग जो अभ्यर्थी होते हैं उनके लिए मैं आपको बता रहा हूं, और ये बहुत स्टूडेंट्स को पता भी नहीं है इस बात का, तो ये अच्छी तरह से याद भी रखना, ठीक है ना। <clears throat> ये मैंने आपको बताया कैसे नहीं, मैं समझ नहीं आ रहा, बताना चाहिए था। दिव्यांग बच्चे जो होते हैं, वो जो विशेष शिक्षक होता है ना, विशेष शिक्षा, उसमें पंद्रह पर एक होता है। अब बताओ अपने इस क्वेश्चन में कितने पर एक होगा, तो इसमें छठी से आठवीं में जो है वो पैंतीस पर एक होगा। कितने पर एक होगा? पैंतीस पर एक होगा। आरटी एक्ट की निम्न से कौन सी विशेषता नहीं है? बाकी तीन है, एक विशेषता नहीं है। आरटी एक्ट क्या करता है? तो छह से चौदह वर्ष आयु वर्ग हेतु मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा, प्राइवेट ट्यूशन का अंत करता है, शारीरिक दंड व मानसिक प्रताड़ना का निषेध करता है, निजी विद्यालयों को प्रोत्साहित करता है। तो आप जानते हैं कि सरकारी चीज जो होगी कभी प्राइवेट को हिसाब से प्रोत्साहित नहीं करती है, निजी विद्यालयों को प्रोत्साहित नहीं करता है। नेक्स्ट है निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा का जो अधिकार है, निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा का जो अधिकार है, अधिनियम है 2009, इसके प्रभावशील होने की तिथि क्या है? बहुत ही लाजवाब प्रश्न है, लाजवाब प्रश्न है, बताओ देखिए। एक अप्रैल 2009, एक अप्रैल 2010, एक अप्रैल 2011, एक जनवरी 2012, बताओ देखें। तो बिल्कुल ये 2009 है, तो ये सीधा आ गया था एक अप्रैल, एक अप्रैल 2010, एक अप्रैल 2010। मैं एक इनकी क्लास लूंगा, एक एक मेरे मन में आ गई अभी, क्या गुरुजी थान मन में ठीक है, ये बढ़िया, ये थान मन आती रहे। एक इस टाइप के जो है ना, ये जो शैक्षिक प्रबंधन के क्वेश्चन क्वेश्चन की, मैं अभी फर्स्ट ग्रेड का पेपर हुआ था ना, उस दौरान भी जो लगभग 200, 201 प्रश्न है टोटली, टोटली 200 प्रश्न है। कितने? टोटल 200 प्रश्न है। थोड़ा सा वो विस्तृत है, डाटा डाटा के इस टाइप के क्वेश्चन मुझे लग रहा है आपके आईसीटी में, ये शैक्षिक परिदृश्य में जो 3-4 क्वेश्चन आएंगे, वो जो 200 क्वेश्चन आपको करवाऊंगा ना, उससे बाहर नहीं जाएंगे। तो मैं आपको वो 15 तारीख से पहले पहले करवा दूंगा, वो मुझे अब टाइप करवाने पड़ेंगे, आज मेरे दिमाग में आई है। तो एक दिन केवल इनकी क्लास लूंगा, तो याद रखना टेलीग्राम चैनल NDC CLASSES जरूर ज्वाइन करें, क्योंकि उस पर मैं सूचना करूंगा, बहुत ही गजब मजा आ जाएगा भाई। 4000 प्रश्न अपने को करने हैं ना, तो कुछ तो करना पड़ेगा। एक तो वो क्लास लूंगा, बहुत इस टाइप के क्वेश्चन मैंने बहुत तगड़े तैयार किए थे फर्स्ट फर्स्ट ग्रेड के दौरान, वो टाइप करवाएंगे। चलिए, विद्यालय प्रबंध समिति, इसका मुख्य लक्ष्य क्या होता है? देखो सबसे पहले तो आप इस बात को, ये दो होते हैं, ठीक है, एक तो होता है एसएमसी और एक होता है एसडीएमसी, ठीक है। एक तो इनमें ही कंफ्यूजन हो जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं लोग, एसएमसी और एसडीएमसी, ठीक है ना। फिलहाल ये क्या पूछ रहा है, विद्यालय प्रबंध शक्ति का मुख्य लक्ष्य क्या होता है, प्रबंधन प्रबंधन समिति, इसका मुख्य लक्ष्य क्या होता है? शाला भवन को आकर्षक बनाना, शिक्षक की व्यवस्था करना, कार्यालय प्रणाली को सुधारना, क्या होता है बताओ देखें। तो आप इस बात को दिमाग में रखो, इन इसका उद्देश्य ये होता है कि विद्यार्थी जो हैं उनका सर्वांगीण विकास करना होता है। क्या होता है? विद्यार्थियों का सर्वांगीण विकास करना होता है, समझ गए। अब जैसे आपसे पूछ लिया कि इस विद्यालय प्रबंधन समिति की जो विकास योजना है, विकास योजना ये किस धारा में है? तो ये है धारा 22 में, और ये खुद धारा 21 में शायद, और धारा 22 में है। चलो इसके अगर इसका कार्यकाल पूछ लिया, कार्यकाल तो कितना है? कार्यकाल 2 वर्ष होता है कि नहीं होता है? कार्यकाल 2 वर्ष होता है, ठीक है। सपोज that मान लो इनकी जो मीटिंग्स है, जो इनकी बैठकें होती है, अगर किसी कोरम, कोरम जो होता है ना, कोरम जो होता है, उस कोरम को मान लो सपोज that जैसे कोरम है 33%, कि भाई 33% कोरम पूरा होना चाहिए एक बैठक के अंदर, जितने भी कुल होते हैं सदस्य तो उनमें 33% बैठेंगे। तो अब बात आती है कि कुल सदस्य कितने होते हैं, तो इसमें कुल सदस्य होते हैं 16, ठीक है, कुल सदस्य कितने होते हैं 16। और जो आपकी एसडीएमसी होती है उसमें शायद 23 होते हैं, ठीक है ना, 16 23, हाँ सही है, ठीक है, 33। तो अभी 16 का जब तक 33% नहीं होगा तब तक बैठक नहीं होगी। अब अगर बाई चांस बैठक नहीं हुई तो वो बैठक वापस कितने दिन के अंदर अंदर होनी चाहिए दोबारा, तो वो होनी चाहिए 7 दिन के अंदर अंदर। कितने दिन के अंदर? 7 दिन में वो वापस बैठक होनी चाहिए। बात समझ आई? 7 दिन में। अब ये जो होते हैं इनमें से महिलाएं कितनी होनी चाहिए, तो 8 महिला होनी चाहिए। कितनी महिलाएं होनी चाहिए? 8 महिलाएं होनी। इसका अध्यक्ष कौन होता है?
अध्यक्ष कोई भी अभिभावक सदस्य जो होता है वो इसका अध्यक्ष होता है। तो फिर जो प्रधानाध्यापक होता है वो क्या होता है? तो प्रधानाध्यापक जो होता है वो इसका पदेन सदस्य होता है। कौ, कौन होता है इसका? पदेन सदस्य होता है। प्रधानाध्यापक जो होता है इसका पदेन सदस्य होता है। क्लियर बात है। अब इसकी कुल बैठकें कितनी होती है? इसकी चार बैठकें होती है। कितनी बैठकें होती है इसकी? चार बैठक, जो मतलब न्यूनतम चार बैठक तो होनी ही होनी चाहिए, इस बात को क्लियर ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। और इसके अलावा जैसे ये मैंने बता दिया, कार्यकारिणी समिति में सोलह सदस्य होते हैं। और और तो क्या बताऊं इसमें, बस ठीक है, इससे ज़्यादा तो क्या बताएं। और हालांकि इसको पूरे बताएं क्या कार्य होते हैं, जो ये सोलह सदस्य होते हैं इसमें से कौन क्या क्या होता है। आ, कुछ वार्ड पंच वगैरह इसमें होते हैं कि एसडीएमसी में होते हैं, इसमें शायद तेईस सदस्य हैं एसडीएमसी में, है ना। और एक इसकी बैठक का अमावस्या के दिन होती है कि अमावस्या के दिन बैठक होती है। तो ऐसी छोटी छोटी बातों को मैं जो प्रश्न बता रहा हूँ ना, वो इस टाइप के प्रश्न है मेरे पास, दो सौ एक प्रश्न है, मुझे नहीं लगता कि उससे कुछ बाहर जाएगा, तो मैं आपसे शेयर जरूर करूंगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए, विद्यालय प्रबंध को न ज्यादा और न कट, मतलब न ज्यादा कोमल न ज्यादा कठोर होना चाहिए, इसे प्रदर्शित करने वाला जो सिद्धांत है वो कौन सा सिद्धांत है? अपवाद का सिद्धांत, औपचारिकता का सिद्धांत, अनुरूपता का सिद्धांत या लोच का सिद्धांत। तो बिल्कुल इसमें वो कौन सा है? लोच का सिद्धांत है। कौन सा है? लोच का सिद्धांत है। हेलो, आवाज आ रही है भाई? ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, विद्यालय प्रबंध समिति की कार्यकारिणी की जो मासिक बैठक है होती है वो कब होती है? अभी मैंने जस्ट बताया, जस्ट ही बताया है। मैं थोड़ा क्लास चेक कर लेता हूँ, सही चल रही है। ओके, क्लास सही चल रही है भाई। हाँ, तो ये जो बैठे बैठक है, मैं बताऊं आपको, बैठक है ये 2015 के आसपास की बात है। तब हम जो मित्र है एक दिन चर्चा कर रहे थे, पहली बार ये चला था कि अमा इसकी जो मीटिंग है वो अमावस्या को होती है। तो बोला कि ऐसा कोई प्रश्न थोड़ी आता है कि अमावस्या मीटिंग हुआ है, और हकीकत बात है अगले ही पेपर में इस यही प्रश्न आया था। अब जो हमारे बीच चर्चा हुई थी उस बीच में उसके बाद कभी कोई गलत करके ही नहीं आया था। तो ये बहुत अच्छा प्रश्न है, अमावस्या का होती है। नेक्स्ट, कौन सी कक्षा तक की शिक्षा को मातृभाषा, स्थानीय भाषा या क्षेत्रीय भाषा में नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार कराया जाएगा? कौन सी कक्षा तक की शिक्षा को मातृभाषा, स्थानीय भाषा या क्षेत्रीय भाषा में नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार कराया जाएगा? बताओ देखें कौन सा है। ये तो प्रश्न अच्छा दे दिया भाई, अनुसार क्षेत्रीय भाषा में नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति। देखो अभी जो नई शिक्षा नीति है उसके कौन सी कक्षा तक की शिक्षा को मातृभाषा में या क्षेत्रीय भाषा में अनुसार कराया जाए, कौन? हाँ ठीक है, मतलब ये बहुत बढ़िया <clears throat> महत्वपूर्ण का भी पापा है ये, यूँ समझ लो, महत्वपूर्ण का भी बाप है ये, बहुत ही गजब महत्वपूर्ण है, क्योंकि एक तो 2000 नई शिक्षा नीति 2020 राष्ट्रीय शिक्षा नीति का प्रश्न हो गया, कक्षा पाँच तक के बच्चों को जो शिक्षा करवाई जाएगी वो स्थानीय भाषा में करवाई जाएगी। नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 का जो लक्ष्य है वो किस वर्ष तक तीन से 18 आयु वर्ग के प्रत्येक बच्चों को गुणवत्तापूर्ण व समावेशी शिक्षा प्रदान करना है? बताओ देखें कौन सा है। गजब प्रश्न है, आपने ये प्रश्न पढ़े ही नहीं होंगे, मैं गारंटेड बोल रहा हूं, ऐसे प्रश्न आपने नहीं पढ़े होंगे अभी तक, ठीक है ना, बहुत कम स्टूडेंट ने पढ़े हैं। 2030 तक प्रत्येक बच्चों को गुणवत्तापूर्ण समावेशी शिक्षा प्रदान करना है। नेक्स्ट है, किस वर्ष तक उच्च माध्यमिक शिक्षा में 50% जो जीईआर पहुँचने का लक्ष्य, जो मतलब ग्रोथ रिपोर्ट है एक तरह से कहें, वो पहुँचने का लक्ष्य रखा गया है। ये भी अच्छा प्रश्न है। उच्च माध्यमिक शिक्षा में 50% पहुँचने का लक्ष्य रखा गया 2035 तक। कहाँ तक रखा गया? 2035 तक रखा गया है, ठीक है। उसके बाद मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर क्या रखा गया है? मानव शिक्षा मंत्रालय, जो अपने एमएचआरडी है ना, वो नहीं है, मानव संसाधन विकास मंत्रालय है। तो क्या रखा गया अभी बताओ देखें। ये जो अपने कई बार मैं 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 खुद सोचता था कि अपने यहाँ शिक्षा विभाग होता है, वहाँ शिक्षा विभाग होता नहीं है क्या, है ना। तो मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम अब क्या रख दिया गया? शिक्षा मंत्रालय रख दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य सरकार ने महाराणा प्रताप से संबंधित जो किस ऐतिहासिक स्थल के विकास हेतु प्रशासनिक व वित्तीय स्वीकृति प्रदान की है? बताओ देखें। महाराणा प्रताप से संबंधित किस ऐतिहासिक स्थल के विकास हेतु प्रशासनिक व वित्तीय स्वीकृति प्रदान की है? विजय स्थली दिवेर, महाराणा प्रताप स्मारक चावंड, मायरा की गुफा गोगुंदा, हल्दी घाटी राजसमंद। तो उत्तर मिल गया होगा आपको, इतनी देर नहीं लगती। मायरा की गुफा गोगुंदा, मायरा की गुफा गोगुंदा। याद रखा करो, भारत में नई शिक्षा नीति 2020 को कैबिनेट की मंजूरी किस तिथि को? अब ये प्रश्न कोई आप हल्का समझ रहे हो क्या? ये बहुत ही गजब प्रश्न है, हल्के में ले रहा है क्या ये प्रश्न? खुद कह रहा है मेरे को हल्के में ले रहा है क्या? आगे आना तो देख लेना। हाँ बताओ देखें, भारत में नई शिक्षा नीति 2020 को कैबिनेट की मंजूरी किस तिथि को मिली है? बहुत ही बढ़िया प्रश्न है और वो तिथि है दोस्तों 29 जुलाई 2020 को। कब मिली थी, किस तिथि को मिली? 29 जुलाई 2020 को। नेक्स्ट है, इग्नू की स्थापना कब हुई थी? छोटा सा प्रश्न लेकिन बड़ा खोटा है। इग्नू, जैसे हमने वहाँ पढ़ के आए थे बारह सात उन्नीस सौ बयासी नाबार्ड की स्थापना पढ़ी थी ना, वैसे इग्नू की स्थापना है उन्नीस सौ चौरासी में। चौरासी के दंगे हुए थे, सॉरी उन्नीस सौ चौरासी थोड़ी है, उन्नीस सौ चौरासी नहीं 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 भाई गलत बता रहा हूँ शायद मैं, ये उन्नीस सौ पिचासी है, चौरासी नहीं है, उन्नीस सौ पिचासी है, चौरासी में दंगे हुए थे, चौरासी में हुए थे ना, उसके बाद एक साल बाद इग्नू की स्थापना हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शिक्षा नीति की जगह पर नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020? अब ये भी अच्छा प्रश्न है कि पहले कौन सी नीति चल रही थी जिसकी जगह ये शिक्षा नीति आ रही है। तो आप देखिए उन्नीस सौ बानवे को शिक्षा नीति आपने पढ़ी है कि मैंने तो नहीं पढ़ रखी, तो फिर उन्नीस सौ अड़सठ है या उन्नीस सौ तिरानवे या फिर किसकी जगह आ रही है? ये आ रही है राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी की जगह आ रही है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी की जगह आ रही है। अंतर्राष्ट्रीय संगठन है यूएन हैबिटेट ने राज्य के किस शहर में स्थिरता बढ़ाने के लिए एक योजना तैयार की है? जो स्थिरता है वो उससे बढ़ाने के लिए एक योजना तैयार की है। तो निश्चित रूप से अंतर्राष्ट्रीय संगठन अगर कार्य कर रहा है तो वो कहाँ करेगा? जयपुर में ही करेगा। आज का पेपर आपको टफ लगेगा और उन लोगों को लगना ही चाहिए जो टफ पेपर मांग कर रहे थे। राजस्थान सरकार की ओर से पहली बार अलग से पेश किए जाने वाले कृषि बजट में कितने विभागों को शामिल किया गया है? देखो पिछले पेपर में प्रश्न आया था कि पहली बार कृषि बजट जो है वो कब जारी किया था। मैंने पिछला पेपर जो करवाया था आज सुबह, आज शाम को चार बजे वाला पेपर, तो उसमें आपने देखा होगा मैंने यही करवाया। अब जो प्रश्न आपके सामने है कि कृषि बजट में कितने विभागों को शामिल किया गया है, ये भी अपने आप में अच्छा प्रश्न है कि नहीं है? बिल्कुल बहुत अच्छा प्रश्न है। तो उसमें किया गया नौ विभाग। अब आपको क्या करना है, अब आपको ये देखना है वो नौ विभाग है कौन से। क्या सर सही बता दो, क्यों बता दे, मेहनत करो थोड़ी बहुत, देखो कि वो विभाग कौन कौन से हैं, पता लगाओ, थोड़ी बहुत मेहनत करो, ऐसे भागो मत मेहनत से। राज्य के किस सैनिक को राष्ट्रपति ने अति विशिष्ट सेवा मेडल से सम्मानित किया है? बताओ, जिसे अति विशिष्ट सेवा मेडल से सम्मानित किया है और उसका नाम है बसंत रैम्सवाल। आशु सिंह राठौड़ नहीं है, विपिन रावत नहीं है, मनोज पांडे नहीं है, बसंत रैम्सवाल। बसंत रैम, आप जैसे आप में से कहीं सोचते होंगे ना कि सर आप चार ऑप्शन पढ़ा करो और फिर पढ़कर जो है उत्तर बताए, मुझे ये तरीका बे, बेकार लगता है। क्यों लगता है बेकार? क्योंकि इससे क्या होता है, मैं यहाँ पे बार बार विपिन रावत विपिन रावत विपिन रावत बोलूंगा ना, तो आपके माइंड में कहीं ना कहीं वो एक स्थिर जगह बना लेगा। और आप जब पेपर में इस टाइप का क्वेश्चन आ जाता है तो अब याद आता है, अरे यार सर ने विपिन रावत भी बोला था उस वक्त और बसंत रैम्सवाल भी बोला था, प्रश्न तो यही है, क्या बोला था, उत्तर सही कौन सा बताया था। वरना बार बार कह रहा हूं बसंत अति विशिष्ट सेवा क्या है कि बसंत टाइम पे आ गया था, बसंत का महीना टाइम पे, तो अपने जो सैनिक हैं उनको अति विशिष्ट सेवा बसंत रैम्सवाल, ठीक है। नेक्स्ट है वन विभाग के अनुसार राज्य का पांचवां टाइगर रिजर्व, चौथा मैंने बता दिया। मेरे पेपर का जो तरीका है वो बहुत ही क्रमबद्ध तरीका चलता है, मैं ऐसे फालतू पेपर नहीं बनाता। वन विभाग के अनुसार राज्य का पांचवां टाइगर रिजर्व किसे बनाने की तैयारी चल रही है? बताओ देखें वो कौन सा है जिसको तैयारी चल रही है। ये भी मतलब पता होना चाहिए। वन विभाग के अनुसार राज्य का पांचवां टाइगर रिजर्व किसे बनाने की तैयारी चल रही है, तो वो है, वो कौन सा है? रामगढ़ नहीं है, रणथंभौर नहीं, ये तो तीनों तो पहले ही है, एक नहीं है।
केला देवी। कौन सा है? केला देवी है। कौन सा है वो? केला देवी अभ्यारण्य, ठीक है। और देखो अभ्यारण्य खोटा लिख रखा है, आप जानते हैं इसको अभय धन अरण्य, अभय धन अरण्य, ठीक है, केला देवी अभ्यारण्य। नेक्स्ट आप देखेंगे राज्य की वर्ष 2011 की जनगणना जो हुई थी, राज्य की वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार लिंगानुपात के संदर्भ में जिलों का जो आरोही क्रम है, जिलों का जो आरोही क्रम है वो बताएं आप मुझे, जिलों का आरोही क्रम है वो बताएं। तो बहुत ही बहुत ही एक शॉर्ट ट्रिक है इसका, इसकी शॉर्ट ट्रिक है, बताओ देखें, शॉर्ट ट्रिक यही है, पी पी आर डी, यानी जनगणना के अनुसार लिंगानुपात के संदर्भ में जिलों का आरोही क्रम बताएं। क्या पूछ लिया इसने? आरोही क्रम, और वो आरोही क्रम कौन सा है? प्रतापगढ़, पाली, राजसमंद और डूंगरपुर। क्या पूछा? सर्वाधिक लिंगानुपात वाले जिले। तो आरोही पूछा है क्या? बताओ देखिए इसमें कौन सा है। अब ये पेपर थोड़ा सा, थोड़ा सा यहाँ आरोही, मैंने कहा ना आरोही और अवरोही में कंफ्यूज होते ही होते हैं। अब ये पूछ रहा है बढ़ते क्रम में, बढ़ते क्रम में पूछेगा ना, इसमें थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि दिक्कत तो हो सकती है इस प्रश्न में, क्योंकि आरोही और अवरोही में कंफ्यूज हो सकते हैं हम लोग, है ना। बताओ देखें, चौरानवे नब्बे, चौरानवे, इसका याद, याद डाटा भी थोड़ा सा याद आ जाता है ना तो, तो फिर दिक्कत नहीं होती। जैसे चौरानवे नब्बे सत्यासी और शायद नौ सौ तिरासी, नौ सौ ही है क्या वैसे? ये थोड़ा सा कंफ्यूज, यहाँ कंफ्यूजन हो जाता है कि भाई आठ सौ तो नहीं है ना कहीं गलती, लेकिन आठ सौ थोड़ी होगा, इतना, इतना गैप थोड़ी आएगा। अब ये पूछ रहा है आरोही क्रम, तो आरोही क्रम में है तो ये देखिए आरोही क्रम बढ़ता क्रम है, कैसे? तिरासी, सत्तासी, नब्बे और चौरानवे, ये सही है। देखो कंफ्यूजन होना स्वाभाविक है, बड़े से बड़े योद्धा होते हैं ना वो भी ऐसे प्रश्नों में मात खा जाते हैं, क्योंकि कई बार जल्दबाजी पेपर का एक प्रेशर अलग ही होता है। वर्ष 2011 की जनसंख्या के अनुसार जो राज्य का कौन सा जिला है वो जोधपुर से जनसंख्या में अधिक है? जोधपुर से जनसंख्या में अधिक है। अब तो ये तो सिंपल सा क्वेश्चन है, देखते हैं, और वो कौन सा है आप जानते हैं, जयपुर में जोधपुर से ज्यादा जनसंख्या है। याद रखना पड़ता है, होता नहीं है याद। जैसे कल अपन राज्यपाल की बात कर रहे थे ना, तो जैसे राज्यपाल को भी अपन ने जो एक सौ बावन, क्या नाम है, एक सौ तिरपन से एक सौ बासठ अनुच्छेद तक अपन ने राज्यपाल किया था। लेकिन इसके साथ क्या राज्यपाल इतना ही है क्या? राज्यपाल में जैसे सपोज आपसे पूछ लिया जाए कि पहली महिला राज्यपाल कौन सी थी, ठीक है, महिला राज्यपाल कितनी थी, तीन थी, पहले कौन प्रतिभा पाटिल है, ठीक है, फिर प्रभा राव, फिर मार्गरेट अल्वा। अब पूछ लिया मान लो कि निधन जो है वो किन किन का हुआ था, तो आप जानते हैं निधन किस किस राज्यपाल का हुआ था पद पर रहते हुए? दरबारा सिंह जी, ठीक है। आप तो शॉर्ट में याद रख लो, दरबारा सिंह, निर्मल, अपने निर, निर्मल जैन है क्या, ठीक है, शैलेंद्र, एक शैलेंद्र, ठीक है, शैलेंद्र जी, जी का लगा अपन तो एकदम घरेलू हिसाब कर लो, प्रभा राव, ठीक है। तो एकमात्र महिला पूछ ले कि राज्यपाल पद पर रहते हुए किस महिला का मान लो निधन हुआ था, तो इस प्रकार से भी पता लग जाएगा। ये चार ही है ना प्रभा राव। ऐसे ही जैसे मान लो अगर आपसे पूछे इस्तीफा देने वाले, ठीक है, तो इस्तीफा देने वाले कौन थे? मदन लाल खुराना, और एक ने और दिया था, बताओ देखें कौन थे? प्रतिभा पाटिल, प्रतिभा पाटिल, ठीक है। इसके अलावा जैसे आपसे पूछ लिया कि जो आ, क्या नाम है, मतलब जो एक दूसरे जगह का राज्यपाल रहते हुए भी उसने अपना जो राजस्थान का राज्यपाल पद संभाला था, वो व्यक्ति कौन थे? तो वो थे शिवराज पाटिल। कौन थे? शिवराज पाटिल, ठीक है। प्रश्न निकलते हैं, खूब निकलते हैं। अब मान लो आपसे पूछ लिया बर्खास्त होने वाले, बर्खास्त होने वाले जो राज्यपाल हैं वो कौन है बर्खास्त होने वाले? तो आप जानते हैं वो हैं रघुकुल, नाम तो इनका था रघुकुल तिलक, लेकिन इनको किसी कारणवश बर्खास्त किया था। और खास बात यह है कि ये बर्खास्त हुए थे, इसके अलावा इनकी एक विशेषता और भी थी, और वो ये थी कि rpsc सदस्य भी रह चुके थे, rpsc सदस्य भी रह चुके थे, ठीक है ना। तो इस टाइप के बहुत से क्वेश्चन होते हैं जो आपको याद करने ही होते हैं, जिससे कहीं गलती नहीं होती। नेक्स्ट है 2011 से 2000, 2001 से 11 है, फिर ये 2001 से 11 के दशक में किस जिले में जनसंख्या की वृद्धि दर सर्वाधिक रही थी? बहुत बढ़िया प्रश्न है ये। जनसंख्या की वृद्धि दर जो है ना वो सर्वाधिक रही थी, और कितनी रही थी, क्या रही थी, ये सारी चीजें आपको याद होगी तो ही आनंद आएगा। इस बात को भी दिमाग में बिठा के रखें, याद होता नहीं है, याद रखना ही पड़ता है इस, ठीक है। जनसंख्या वृद्धि दर सर्वाधिक रही, वो कौन सा जिला है? तो वो जिला है, वो जिला है आप जानते हैं कौन सा जिला है, वो बाड़मेर है। कौन सा है? बाड़मेर। और वृद्धि दर कितनी हुई थी इसमें, जनसंख्या वृद्धि दर? अब चारों जिलों की बताओ, देखिए किस किस को याद है कि सर्वाधिक वृद्धि दर कितनी हुई थी, और बाड़मेर की क्या स्पेशल बाड़मेर की बतानी है, देखते हैं। जनसंख्या वृद्धि दर पूछी जा रही है आपसे, ठीक है ना। छोटी सी चीजें हैं वैसे, जन घनत्व नहीं पूछा जा रहा, जन घनत्व क्वेश्चन आगे आएंगे। बाड़मेर की कितनी थी? बत्तीस पॉइंट पांच थी। जैसलमेर की उसके बाद कौन सा आता है? जैसलमेर, जैसलमेर की है इकतीस पॉइंट आठ, ठीक है। क्रम से अगर देखा जाए तो बाड़मेर, फिर आता है जैसलमेर, फिर आता है जोधपुर, जोधपुर और फिर बांसवाड़ा।
बांसवाड़ा। ये क्रम है जनसंख्या वृद्धि दर सर्वाधिक रहने वाले, सबसे सर्वाधिक बाड़मेर की है, फिर जैसलमेर, फिर जोधपुर और फिर बांसवाड़ा। अब झुंझुनू गंगानगर की तो देखो मुझे भी नहीं पता, झुंझुनू गंगानगर की तो मुझे भी नहीं पता, इसकी बत्तीस पॉइंट पाँच है, इसकी इकतीस पॉइंट आठ है। जोधपुर की सत्ताईस के करीब है और उसकी बांसवाड़ा की है तेईस के करीब होगी। सर्वाधिक महिला साक्षरता वाले जिलों का आरोही क्रम फिर से आ गया, क्या आ गया? यही मरवाएगा, इसको ध्यान रखना। आरोही क्रम बताओ कौन सा होगा, तो आरोही क्रम पूछा है तो आरोही क्रम में सेम वही सिचुएशन होगा, कौन सा, कि भाई जो टॉप जिला है, ठीक है, सर्वाधिक, पहले फिर उससे कम होगा, फिर उससे कम होगा, फिर उससे कम होगा। तो टॉप जिला है कोटा, तो अब मैंने आपको बता दिया, हिंट दे दिया, कोटा, फिर जयपुर, फिर झुंझुनू और फिर गंगानगर। राइट कौन सा होगा, ये होगा। बस आपको इन दो ही ऑप्शन में गड़बड़ की जाएगी, इसको विशेष ध्यान रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखो, राज्य में सर्वाधिक वृद्धि वाला दशक कौन सा है? सबसे ज्यादा किस दशक में वृद्धि हुई थी, सबसे न्यूनतम वृद्धि कहाँ हुई थी, मतलब वहाँ घटी थी, एक बार जनसंख्या घटी थी और बाकी जो है सर्वाधिक वृद्धि हुई थी, वो बताओ। देखें वो दशक आपको पता है एक ही दशक है और वो है इकहत्तर से इक्यासी। जनसंख्या घनत्व के संदर्भ में निम्न में से सत्य कौन सी, एक बात सत्य है, राज्य में न्यूनतम जनसंख्या घनत्व सत्रह है क्या जैसलमेर का, सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व जयपुर का पांच सौ पचानवे है क्या? ये क्या पूछ रहा है, सत्य पूछ रहा है। न्यूनतम जनसंख्या जैसलमेर, सर्वाधिक जनसंख्या जयपुर। 2011 में 2001 की तुलना में जनसंख्या घनत्व में 35 अंकों की वृद्धि दर्ज हुई है। कितनी हुई है? 35। क्या ये बात सही है क्या? बात तो साची सगली सही लगे है तो है तो सब बातें सही है बिल्कुल। ये दो तो पकड़ में ही आ गई कि ये दो तो एकदम सही है, तो फिर बाद में तो ये उपयुक्त सभी और 35 अंकों की वृद्धि हुई, ये भी बात पता चल गई। ग्यारह एक की तुलना में जनसंख्या घनत्व में 35 अंकों की वृद्धि हुई, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखो, राष्ट्रीय औसत से कम दशकीय वृद्धि दर 2001 से 2011 वाला जिला, मतलब जहाँ राष्ट्रीय औसत, राष्ट्रीय औसत से कम दशकीय वृद्धि दर है वो जिलों का युग्म कौन सा? ये थोड़ा प्रश्न, वो ये कैसा प्रश्न है मैं बताता हूं आपको, ये वो हाउ वाला प्रश्न है जो एकदम आपको छोड़ के आना है, लेकिन ऐस, इस टाइप का कोई क्वेश्चन आ जाए तो इसका उत्तर क्या होगा? टोंक और सीकर, टोंक और सीकर, ठीक है। नेक्स्ट आप देखो, राज्य के किस जिले में जनसंख्या में दशकीय जो वृद्धि दर है वो ठीक राष्ट्रीय वृद्धि, मतलब जनसंख्या में दशकीय वृद्धि दर और राष्ट्रीय वृद्धि दोनों समान है। ये भी एक बहुत अच्छा प्रश्न है, बताओ इसका उत्तर क्या होगा। बूझो तो जाने, भीलवाड़ा, राजसमंद, पाली, अजमेर, बताओ कौन सा होगा? तो वो है राजसमंद, जो दशकीय वृद्धि दर राष्ट्रीय वृद्धि के समकक्ष है। ठीक है ना, कितनी है इसकी? जन नहीं नहीं वो तो लिंगानुपात वाली बात है, वृद्धि और कमी वाली। हाँ ठीक है, ये तो अलग चीज है। कंदोरा आभूषण स्त्रियां शरीर के किस भाग में पहनती है? कंदोड़ो कट पहने, कान, कमर, हाथ, ललाट, बताओ देखें। और पहने कमर में, कट पहने कमर में। राज्य का वह जिला जिसका जनसंख्या घनत्व तो सौ से कम है, तो ए तो सगला नहीं ठाए। जैसलमेर सत्रह, बीकानेर अठहत्तर, बाड़मेर बानवे। जब मान लो चूरू हुए तो, तो चूरू रो कितो है? अच्छा चूरू तो ऊपर हो जैसी सौ कम तो तीन ही जिला है, ठीक है। चौथे नंबर क्रम में है चूरू, चूरू रो एक सौ सैंतालीस, ठीक है। जैसलमेर, बीकानेर, बाड़मेर और उसके बाद आता चूरू। नेक्स्ट, जब इनको सेट करना है, आज मैंने क्या किया है इस पेपर में कि एक्सप्लेन मुझे जो करना था ना, मैंने उसका प्रश्न आगे तैयार कर दिया। जैसे मुझे इसको एक्सप्लेन करना था कि भाई जयपुर का, भरतपुर का, दौसा का, अलवर का आपको बताऊं, तो उसको मैंने पहले ही क्रम से सेट कर दिया। अब बताओ देखें, पाँच सौ तीन किसका है, चार सौ अड़तीस किसका है, पाँच सौ पचानवे किसका है, चार सौ छिहत्तर किसका है। तो जयपुर का सबको पता है कि जयपुर का है पाँच सौ पचानवे। भरतपुर का अब बताओ देखें, भरतपुर का आपको पता होना चाहिए ये है पाँच सौ तीन, ठीक है। फिर आता है दौसा, दौसा का जो है वो है चार सौ छिहत्तर, और फिर आता है अलवर, अलवर का है चार सौ अड़तीस। तो कुल मिला के इसका उत्तर क्या हो जाएगा? कुल मिला के इसका उत्तर होगा तीन, यहां पर उत्तर। उसके बाद है एक, तो एक भी इसमें कॉमन है, ठीक है। उसके बाद है चार, तो ये रहा चार, अलवर का दो, तो क्या उत्तर हो जाएगा? बी, ठीक है, बी उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, जन घनत्व का सूत्र है कुल जनसंख्या, कुल क्षेत्रफल, कुल जनसंख्या बट्टा कुल संसाधन, खेतीहर जनसंख्या बटा कृषि भूमि, कुल जनसंख्या बटा कृषि योग्य कुल भूमि। बताओ देखें, प्रश्न ये भी सरल है। अब पता है जनघनत्व निकालने का तरीका तो तो बता देगा, वरना तो मुझे नहीं लगता कि कोई बता पाएगा इस प्रश्न का उत्तर। बता पाएगा क्या इसका जनघनत्व का सूत्र? ऐसे प्रश्न आ जाए ना, सिंपल सी बात है, आप जनसंख्या में क्षेत्रफल का भाग दे दो बस। अब बहुत सरल चीज है ये। ये प्रश्न बहुत लंबे समय से चल रहा है और जब पढ़ने बैठते हैं तो ये चीज हर टीचर बता देता है, जहां तक मैं मानता हूं। ये देखिए, इसमें मैंने आपको चार चार चीजें क्लियर करने का प्रयास किया है कि जो दशकीय वृद्धि है उसका मिलान कीजिए, लिंगानुपात का मिलान कीजिए, साक्षरता और घनत्व, चारों चीजें आप बताइए। तो बहुत सरल प्रश्न है ये। मैंने थोड़ी देर पहले बताया भी था, लिंगानुपात नौ सौ अट्ठाईस है, साक्षरता आपकी छियासठ है और दशकीय वृद्धि दर जो है वो है इक्कीस पॉइंट इकतीस और घनत्व जो है वो है 200 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। तो अब इसमें क्या हो गया उत्तर, दशकीय वृद्धि किसमें गया, ये हो गई चार, तो चार से स्टार्ट हुई चार, फिर हो जाएगा तीन, फिर हो जाएगा दो, फिर हो जाएगा एक, तो चार तीन दो एक, यही उत्तर होगा ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, 2001-2011 के दशक में राजस्थान के किस जिले की जनसंख्या वृद्धि दर न्यूनतम थी? जनसंख्या वृद्धि दर न्यूनतम थी, बताओ देखें। ये ऐसे प्रश्न होते हैं ना, पहले तो प्रश्न ही समझ में नहीं आते। हाँ मैं तो देखो एकदम था, एक स्टूडेंट रूप से बताऊं था ना, ठीक है ना, मैं ज्यादा अपना पांडित्य प्रदर्शन नहीं करना। वास्तव में होता है कि इसका ये हो जाएगा उसका ये हो जाएगा, कुछ नहीं होता है। अरे थोड़ा सा प्रश्न को सम, समझे, टाइम देवें। बहुत बढ़िया प्रश्न है ये। 2001 से 11 के दशक में राजस्थान के किस जिले की जनसंख्या वृद्धि दर सबसे कम थी? सरल है लेकिन कंफ्यूज करने के लिए तो बहुत है, ठीक है ना। और वो जिला कौन सा है? वो है अपना गंगानगर। अब गंगानगर कितनी है? गंगानगर में थाने बताऊं, कुछ किताब हम तो लिखोड़ी है दस, बाकी दस पॉइंट पाँच या दस एडी केडी है, ठीक है। बात करें आप जी हाँ, सर्वाधिक की है तो बाड़मेर रही है बत्तीस पॉइंट पाँच, ये अपने पहले ही देख ली। और गंगानगर की क्या है? ये है, ठीक है, ओके। 2011 के जनगणना के अनुसार राजस्थान में ग्रामीण क्षेत्रों में लिंगानुपात, अभी थोड़ी देर पहले दो नंबर क्वेश्चन हम पढ़ के आए थे, ग्रामीण क्षेत्रों में लिंगानुपात जो है वो है 933 और शहरी क्षेत्रों में क्या है 914 है। वर्ष 2011 की जनगणना है, कितनी जनगणना है ये वर्ष 2011 की बताओ देखें, तो ये है पंद्रहवीं राष्ट्रीय जनगणना। कौन सी है? पंद्रहवीं राष्ट्रीय जनगणना। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, मारवाड़ में दामणी क्या है? जो दामणी बोला आप, बस दामणी काई चीज है मारवाड़ में, काई है दामणी? आप बोला शायद था नोटिस करोड़ो है आ एक प्रकार की काई है ओढ़नी है, काई है एक प्रकार की ओढ़नी। नेक्स्ट, राजस्थान के वे विविधता जो वर्तमान में अंतरराष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीश के पद पर नियुक्त है, वे विधिवेत्ता। उन दो पड्डे एक तो क्वेश्चन, राजस्थान के वे विधिवेत्ता जो वर्तमान में अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, अरे हाँ अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय पूछ लिया, लोढ़ा जी हैं, भंडारी जी हैं या मेहता जी हैं, देखते ही आ जाता है, देखते ही प्रश्न आ जाता है, है ना। ये दलवीर सिंह भंडारी हैं, एक नगेंद्र सिंह है, अपने बांसवाड़ा के थे शायद नगेंद्र सिंह, बांसवाड़ा रही है नहीं अजमेर रहा, हाँ मतलब बढ़िया चीज है। नेक्स्ट, जोधपुर में महिला बाग झालरे का निर्माण किसने करवाया था बताओ देखें। वो करवाया था किसने? ब्रज कुंवरी ने, गुलाब राय ने, रानी प्रताप कुंवरी या जसवंत ने? आपने एकदम सही उत्तर दिया है, गुलाब राय। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रसिद्ध राजस्थानी महिला खिलाड़ी रीमा दत्ता कहीं है बा? तैराकी, हॉकी वगैरह कहीं है? और तो दुनिया ने ठा है कि जल परी के नाम से जानी जाती है, तैराकी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान की पहली ध्रुपद गायिका, जो ध्रुपद गायिका है, ध्रुपद गायिका बताओ वो कौन सी है? पहली और पूछ रही है, पहली ध्रुपद गायिका कौन सी है बताओ देखें। तो कौन है? मधुभट्ट तेलंग। पहली कौन सी है? मधुभट्ट तेलंग। नेक्स्ट, उषा रानी हुजा, ये क्या है? उषा रानी हुजा 53 राजस्थान के प्रसिद्ध चित्रकार है, प्रसिद्ध नृत्यांगना है, ये क्या है बताओ देखें, जल्दी बताओ देखें। उषा रानी का आपने नाम सुना है क्या पहले कभी? ये प्रसिद्ध मूर्तिकार है। क्या है? प्रसिद्ध मूर्तिकार है। नेक्स्ट, गमेती। गमेती निम्नलिखित में से किस जनजाति के लोगों को बोला जाता है बताओ देखें। मैं तो रह के आया हूं और बिल्कुल एकदम मैं इनमें भी रहा हूं, बहुत शानदार लोग होते हैं और दिलदार लोग होते हैं गुजर समाज के। मतलब छाछ राबड़ी मट्ठो और एक वो कहीं बना हुआ है अभी भीलवाड़ा में ओलियो, मीठो ओलियो और एक चरको ओलियो, बहुत बढ़िया बना हुआ, मीठो तगड़ो लगे मन तो, ठीक है। खैर गमेती क्या है? भील। नेक्स्ट, नेक्स्ट देखिए, धरी संस्कार राजस्थान की किस जनजाति में प्रचलित है? धरी संस्कार, वो धरी है कि नाम बताया देखा, धरी है क्यों? इनके घर भी मैंने देखे हैं लेकिन बहुत कम है उस क्षेत्र में, मावली क्षेत्र में। सहरिया, सहरिया जनजाति कौन सी है? सहरिया जनजाति। नौगरी आभूषण शरीर के किस अंग में पहना जाता है? नौगरी, नौगरी कट पहन जाओ है? नौगरी, नौगरी पहन जाओ हाथ में, हाथ में ही पहना नहीं भाई, लेडीज ने ज्यादा ध्यान नहीं चीज रो। भील जनजाति द्वारा पहाड़ों, पहाड़ी ढालों पर जब किसी की खेती के वह स्थानांतरित जो कृषि होती है उसको क्या कहा जाता है? दजिया, चिमाता, दिप्पा, दहिया। तो बिल्कुल आपने एकदम सही उत्तर दिया है, चिमाता। अब देखो एक चीज बताता हूं आपको, चीज क्या बताता हूं मैं आपको कि आपने नोटिस किया होगा स्टार्टिंग वाले जो क्वेश्चन थे जनगणना के, थे कि नहीं थे? कठिन से कठिन क्वेश्चन थे, वहां कई स्टूडेंट गलती कर देंगे, लेकिन पीछे कितने सरल सरल आ गए। ये होता है जो तीन चार तरह के पेपर आते हैं ना, उसमें ये होता है कई बार ऐसा होता है कि कुछ स्टूडेंट्स के पहले वाले आठ दस क्वेश्चन बहुत टफ ही टफ आते हैं और उसका मनोबल वहीं गिर जाता है। जबकि कुछ स्टूडेंट्स के क्या होता है, एक सरल एक कठिन, कई के पहले सरल ही सरल आते हैं। तो ये कुछ भी हो सकता है, पेपर देख के घबराना नहीं चाहिए, क्योंकि पेपर में हाबू कितने आएंगे, बस आप तो इतना ही बता दो, पेपर में हाबू कितने होंगे? बीस ही हाबू होंगे, इससे ज्यादा हाबू नहीं होंगे।
हाँ तो आगे देखिए, बीजा और माला राजस्थान किस जनजाति की दो शाखाएं? बीजा और माला, बीजा और माला, तो ये हैं दोस्तों सांसी, जो सांसी होते हैं उनकी शाखाएं। सुमेलित कीजिए शरीर का अंग और आभूषण, सिर, गला, कमर, पैर, कणकती, रिमझोड़, हंसली और मेमन। ऐसे प्रश्न ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस इसलिए करवाते हैं ताकि आपको एक साथ चार चार प्रश्न क्लियर हो। तो बताइए, मेमंद, मेडियो, मोरमिंडली, एज एक ऐसा तो हुआ है, कट कट पहने बताओ, मिलान करो दिखाने फटाफट। देखो और यो मेमंद, ठीक है, हंसली गले में, हंसली पहने ना गले में, कमर में कणकती और पैर में रिमझोड़। कहीं गयो चार तीन एक दो, उत्तर किस हो गयो? और यो। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म आभूषण अंग सही है? मेमन सिर में पहन जाए, बाहर आई हो जस्ट, सुरलियो पत्ती सुरलियो है, कान रहा है कि कंठी गले में है कि मूंदड़ी कड़ाई में है कि, ओहो तो देखते ही सबने पतो लाग गयो कि वो तो एकदम बिल्कुल गलत दे दियो। मूंदड़ी का कड़ाई में कान में पहने, बताओ कट पहने, मूंदड़ी तो कौन पहने कड़ाई में। नेक्स्ट है तेधड़, तेधड़ भेर किसो है? मैं तो कौन पटोड़ो भेर भी बता दूं थाने। तेधड़ जिको है वो स्त्रियां सिर में पहने, पैर में, हाथ में, कान में कट पहने भाई। सुनने में आ रही है हमारे कि स्त्रियों के पैर में पहना जाता है। कहाँ पहना जाता है? स्त्रियों के पैर में पहना जाता है। अब ये ऐसे नए नए आभूषण आ जाते हैं तो इनको एक क्रम से याद करो, ज्यादा बेस्ट है। नेवर आभूषण पहना जाता है, नेवर जो आभूषण है वो कहाँ पहना जाता है? दांतों में, पाँव में, कच्छा कड़ो, पाँव में। नेवर आभूषण कहाँ पहना जाता है? पाँव में। भील जनजाति की स्त्रियों द्वारा पहने जाने वाला जो लंबा घाघरा होता है जिसे किस नाम से जाना जाता है? भील जनजाति की जो महिलाएं होती है वो जो एक लंबा घाघरा पहनती हैं उसे क्या बोलते हैं? तो उसे बोलते हैं कच्छाबू। क्या बोलते हैं? सरल प्रश्न है ये, सारे के सारे सरल हैं। पछेवड़ा क्या है, इसमें कंफ्यूज हो सकते हैं। परिधान, पगड़ी, आभूषण और बर्तन। तो आप कुछ किताबों में इसको पढ़ोगे, क्या पढ़ोगे? पगड़ी, लेकिन ये है क्या, इसका बहुत सी किताबों में यही लिखा हुआ है, परिधान है ये, ठीक है। बाकी कुछ किताबों में पगड़ी भी लिखा हुआ है, ठीक है। 64 नंबर क्वेश्चन तक हो चुके हैं और आज की क्लास का जीके का लास्ट क्वेश्चन है, तारा भांत की जोड़नी। कॉमन प्रश्न है, ये सारे के सारे प्रश्न वही हैं जो मैंने पहले जो हैं दिए थे, मतलब पहले एग्जामों में आए हुए हैं। अब इसमें बड़ा दिक्कत होता है, इसमें बड़ी दिक्कत होती है कि ये प्रश्न जब आया था, मुझे पता है जब भी एग्जाम में आया था, जब हम तैयारी कर रहे थे, तब भी चला था कि भाई जाट महिलाएं जो होती है वो पहनती है, आदिवासी महिलाएं पहनती है। तो इसमें शायद ये पहले डिलीट किया गया था या नहीं। तो आप इसका उत्तर जो मेरे पास है वो यही है, और मैंने किताब से चेक भी किया, आदिवासी महिलाएं हैं, ठीक है। कहीं ना कहीं जाट महिलाएं जो पहनती है वो थोड़ा सा अलग होगा, बाकी आप लोग विद्वान साथी हैं सारे, इसका फैसला आप खुद करें। बाकी इसका राइट उत्तर मैं तो यही बताऊंगा, आदिवासी महिलाएं जो तारा भांत की ओढ़नी पहनती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब अब आते हैं हिंदी के प्रश्नों की ओर हम चलते हैं। आज हिंदी बहुत सरल और आनंददायक है बिल्कुल, क्योंकि आज ज़्यादा जो है मुहावरे और लोकोक्तियाँ ज़्यादा रहेगी, इसलिए बहुत आनंददायक प्रश्न आएंगे। चलिए दोस्तों, तो छियासठ नंबर क्वेश्चन है, अंगारों पर पैर रखना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? खुद को संकट में डालना, प्रतिकूल कार्य करना, गड़बड़ होना या दाल में कोयला गिरना। अंगारों पर पैर रखना क्या करना? खुद को संकट में डालना, यही होगा। क्या उत्तर होगा? अब तो बड़ा भड़ देना स्पीड से दूंगा, ठीक है। हाँ, अंगारों पर पैर रखना, क्लियर बात है। अब मेरे क्या है, <clears throat> देखो अब दो दो से ज़्यादा घंटे हो चुके हैं, तो थोड़ी सी थकान महसूस तो हो रही है, लेकिन अब हिंदी आ गई, ये अच्छी बात है, और हिंदी में मैं ज़्यादा थकान महसूस नहीं होने दूंगा। <clears throat> ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। वस्तु की पूर्ति की तुलना में अगर मांग अधिक हो तो आशय की लोकोक्ति कौन सी होगी? वस्तु की पूर्ति यानी मांग घनी, मगर वस्तु की पूर्ति में मांग अधिक हो, मांग घनी हो, तो बिन तो सीधे एक अनार सौ बीमार, आधा तितर आधा बटेर, ऊंची दुकान फीके पकवान, या नौ कनौजियां तेरह चूल्हे। तो बिल्कुल आप देखिए इसका क्या हो जाएगा, एक अनार और सौ बीमार। वस्तु की पूर्ति की तुलना में मांग अधिक है, वस्तु कम है मांग अधिक है। तो आज का, लेकिन ऐसा नहीं है, आगे कुछ क्वेश्चन विराम चिन्हों के भी आप ध्यान रखें, ऐसा नहीं कि रवाना होना शुरू जो बस मुहावरत मानावे, आगे विराम चिन्ह का प्रश्न भी है। घास काटना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? कठिनतापूर्वक कार्य करना, गैर जिम्मेदार होना, कुछ भी असर न होना, या फिर गुणवत्ता ध्यान रखे बिना जैसे तैसे काम को निपटाना। तो बिल्कुल सही बात है, इसका क्या उत्तर हो जाएगा? गुणवत्ता का ध्यान रखे बिना जैसे तैसे काम निपटाना। घास काट दिया, अब बोला कौन क्या घास मत काट, ढंग से काम कर ले, है ना, तो एकदम बस रफ काम करना। आंखें बिछाना, इसका क्या होगा? आंखें बिछाना का हो जाएगा प्रेम पूर्वक स्वागत करना, अत्यंत प्रिय होना, जरा भी कष्ट न आने देना, वश में न रहने पाना। बताओ कौन सा होगा? तो आंखें बिछाना, उसके स्वागत में आंखें बिछा दी, मतलब प्रेम पूर्वक स्वागत किया गया। एक तो करेला और दूसरा नीम चढ़ा, सब और कष्ट होना, दूसरे पर दोष मरना, एक से अधिक दोष होना, मात्र दिखा दिखना। बताओ देखिए क्या होना, एक तो करेलो ओ दोष है और दूसरो बिना है नीम चढ़ियो, तो इरो मतलब का यो एक सौ अधिक दोष होना, है ना। एक तो पहला हूं करेलो यानी करेलो खारो हुआ ऊपर नीम और खारो रगड़ दियो, ईंट से ईंट बजाना, इसका मतलब क्या होता है? कड़ा मुकाबला करना, करारा जवाब देना, बहुत मेहनत करना या फिर तेज आवाज करना। तो ईंट से ईंट बजा बजा दी मतलब मुकाबला, करारा जवाब देना नहीं। ये कंफ्यूज हो गए आप? देखो ये दोनों आप नहीं करोगे, लेकिन कड़ा मुकाबला और करारा जवाब देना दोनों बातें। करारा जवाब देना मतलब जैसे को तैसा, है ना, करारा जवाब अलग चीज होती है, कड़ा मुकाबला करना, ईंट से ईंट बज गई मतलब आज मुकाबला टक्कर का है। निम्नलिखित में से लोकोक्ति कौन सी? अक्सर आप लोगों को ये मुहावरे और लोकोक्ति का अंतर नहीं पता होता है, तो वो भी ध्यान। लाल पीला होना, लोहा लेना, एक अनार सौ बीमार, इनमें से सभी, इनमें से लोकोक्ति कौन सी है? तो याद रखें ये जो ना आता है ना पीछे, ये सारे मुहावरे होते हैं। लोकोक्ति इस प्रकार की होती है, एक अनार सौ बीमार। नेक्स्ट है, मुहावरे के प्रयोग से बने वाक्य का सही विकल्प चुनिए। मुहावरे के प्रयोग, सुरेश की तो अक्ल मर गई, बंद कमरे में उसका दम फूलने लगा, दोनों भाई खेत के स्वामित्व के लिए लाल पीले हो रहे थे, चोरी करते पकड़े जाने पर उसकी तो नाक झुक गई। अब ये पूछ रहा है सही विकल्प आपको चुनना है। और देखो अक्ल मरना ये तो मैंने कभी नहीं पढ़ा, और दोनों दम फूलना और भी कौन सुनियो, नाक झुकना और भी कौन सुनियो, लाल पीला होना सुनोड़ो है, तो इसमें सही कौन सा होगा? सी जो है वो राइट होगा, लाल पीला होना। नेक्स्ट है, खुद श्रीमान बैंगन खाए और औरों को क्या बताए, परहेज बताए। तो इसमें से लोकोक्ति का सही अर्थ क्या है? कहने से जिद्दी काम नहीं करता, बैंगन खाने के नुकसान बताना, उपाय वही अच्छा जो कारगर हो, केवल दूसरों को सलाह देना लेकिन खुद उस व्यवहार को खुद उस व्यवहार को अमल में नहीं लाते हैं, वो खुद श्रीमान बैंगन खाए और औरों को दे ज्ञान। तबले की बला बंदर के सिर, उस उक्त लोकोक्ति उक्त लोकोक्ति उक्त लोकोक्ति का उचित भावार्थ बताइए। तबले की बला बंदर के सिर, चालाकी में मात देना, अपराधी कोई और और दंड किसी और को, बेइज्जत होकर कुछ पाना, कम सामग्री से काम पूरा करना। बहुत ही बढ़िया लोकोक्ति है। इसमें ये होगा कि तबले की बला बंदर के सिर पे डाल दी कि भाई बांदरो कर गया ऊंधा काम, जबकि अपराध की और रहो। अर्थ की दृष्टि से असंगत मुहावरे का चयन कीजिए। ऊंचे नीचे पैर पड़ना, आंगन का समतल न होना, एक घाट का पानी पीना, एकता और सहिष्णुता होना, कमान से तीर निकल जाना, अवसर चूक जाना, कंधे से कंधा छिलना, अत्यधिक कंधे से कंधा छिलना या मिलना, ये तो गड़बड़ कर दी इसने, है ना। कंधे से कंधा मिलना, कंधा मिलना, अत्यधिक भीड़ होना, कंधे से कंध मिलना, छिलना। अच्छा अच्छा हाँ सी ठीक है ठीक है, बिल्कुल सही है। कंधे से कंधा छिलना, अत्यधिक भीड़ होना, बाकी तीन सही है, लेकिन ऊंचे नीचे पैर पड़ने का मतलब ये नहीं होता कि समतल, आंगन का समतल होना न होना, ये कारण नहीं, बाकी तीनों के तीनों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे कि सिर पर भूत सवार, दाल भात में मुसलचंद, गुलर का फूल हो जाना, गुलर का फूल हो जाना, ताड़ का वृक्ष, ये चार हैं, इनको मिलान आपको करना है। मिलान कीजिए, आप देखें तो सिर पर भूत सवार होना, धुन लाग गई क्या थर्ड ग्रेड लाग रही रे वहां में, ठीक है। दाल भात में मुसल चंद, फोकट पंचायती करे बिना मतलब दखल देना। गुलर का फूल हो जाना, गुलर और फूल मतलब गुलर का फूल कम दिखा, दिखा, दिखना, कम दिखाना, ठीक है। ताड़ का वृक्ष किसी के काम में न आने वाला, बड़ा भया तो क्या भया, जैसे पंथ खजूर और पंछी को छाया नहीं, फल लागे अति दूर, ताड़ का वृक्ष। नेक्स्ट, तीन लोक रे मथुरा न्यारी, के हुए नहीं पर सागला ग्रुप रे में एक हुआ है जिको तीन लोक हुआ मथुरा न्यारी हुआ है, है नी। परिवर्तित परिस्थितियों पर नजर रखना, अन्य से भिन्न होना, अपना अपना भाग्य यथास्थिति में रहना। तो तीन लोक मथुरा न्यारी मतलब है बा अन्य भिन्न है, काई है बा अन्य सु भिन्न है। नेक्स्ट है एक नागिन और पंख लगाई, भाई सेम बात आ गई, बा करेला नीम चढ़ा, एक तो नागिन ऊपर भी पंख और लाग गया, और पूछो ही मत भाई साहब, फिर तो काई हाल हुई, है ना। इसका मतलब काई हो, नागिन के पंख लग जाना, अत्यधिक जहर चढ़ना, सोच समझ के कार्य करना, एक दोस्त के साथ दूसरे का जुड़ जाना। बात समझ में आ गई। एक तो पहला हूं नाग ऊपर पंख लाग गया, अब बच्चर कट जाओ भाई लोग, चलो आगे। एक अकेला दो ग्यारह, क्या बात है, एक अकेला और दो मिल गया तो कहीं हो गया ग्यारह। इरो मतलब हुआ एक प्रवृत्ति का नहीं होना, चालाक को चालाक से काम पड़ना, झगड़ा दोनों ओर से होता है, संगठन में शक्ति है। मतलब एक अकेला है लेकिन एक एक खड़े हो गए तो ग्यारह हो गए, मतलब संगठन में शक्ति है, एक को और एक ग्यारह। अंधे की लकड़ी निर्गुणी को कोई अमूल्य वस्तु अनायास प्राप्त होना, प्राप्त न होने पर उस वस्तु का अनायास प्राप्त हो जाना, जहां अव्यवस्था हो और एकमात्र सहारा। अंधे की लकड़ी, सिंपल सा है, आप, आपने एक बार रीडिंग कर ली होगी तो आप जानते हैं कि अंधे की लकड़ी मतलब एकमात्र सहारा। अरे अंधे की लकड़ी तोड़ दी तूने, मतलब मेरे पास तो एकमात्र सहारा था वो भी तोड़ दिया। अधजल गगरी छलकत जाए कहावत का अर्थ बताओ। पुरानी प्रथा पर ही चलना, स्तब्ध होना, अधिक क्रोध करना या डींगे हाँकना। डींगे वही हाँकता है जो क्या होता है, अधजल गगरी छलकत जाए। नेक्स्ट है गांठ बांधना। क्या करना? गांठ बांधना मुहावरे का अर्थ क्या है दोस्तों? आज तारीख होगी आठ, ठीक है, आठ हूं अट्ठारह तक ए है दस दिन, अट्ठारह हूं पाछी अट्ठाईस आवेली कोनी, अट्ठाईस आसेगी थारे कन दिन टोटल बच्चा है अट्ठारह एक दिन बच्चा है। अब गांठ बांध लो कि ए अट्ठारह दिन मतलब थारे कने कम कोनी है, थाने लगे है कम, थारे कने कम सु कम एक सौ अस्सी घंटा पड़िया है और एक सौ अस्सी घंटा रमाया था नहीं सब कुछ कर सको। जी हाँ, अपने अमेरिका के जो राष्ट्रपति थे रूजवेल्ट, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान आपने पता है उन्होंने एक ही बात बोली कि कम समय और जितने संसाधन उपलब्ध है, जितना समय और जितने संसाधन उपलब्ध हैं उसमें बेस्ट करके दिखाओ, वही इतिहास में जाना जाता है। समय और जितना है ना और जो आपके पास मैटर है उसी से बेस्ट करके दिखाओ, हो सकता है।
तो ये होता है स्थायी रूप से याद कर रखना। गांठ बांध ली कोई बात नहीं, गांठ बांध लेनी हमेशा कुछ न कुछ कर दिखाओ। जोगी मार हाथ में छार कहावत का भावार्थ है जो इनमें से क्या होगा? बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। जोगी मार हाथ में छार कहावत का भावार्थ। जब गरीब को सताया जाता है तब प्रतिक्रिया बहुत तीखी होती है। जोगी अपने हाथ में ले, हाथ में राख लेकर भी सबको मारता है। ठीक है, जोगी को मारने से बहुत लाभ है और निर्बल को मारने से कोई लाभ नहीं होता। गजब प्रश्न दे दिया मैंने। जोगी मार हाथ में छार, छारिन राख, निर्बल को मारने से कोई लाभ नहीं। जोगी मार हाथ में छार, कोई मतलब नहीं है, उसको मारने से क्या मिलेगा? कुछ नहीं मिलेगा। इनमें से कौन सा विकल्प सुमेलित नहीं है? सावन का हरा न सावन हरे न भादो सुखे, हमेशा एक सी स्थिति। नीम हकीम खतरे जान, अधूरा ज्ञान हमेशा जो होता है वो खतरनाक होता है। चोर के घर मोर, अपराधी सदैव चिंतित रहता है। हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या, स्पष्ट को प्रमाण की जरूरत नहीं। तो आप जानते हो ये तो एकदम सही है, ये एकदम सही है, ये एकदम सही है, लेकिन चोर के घर मोर का मतलब ये नहीं होता कि अपराधी सदैव चिंतित रहता है, ये गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक स्थान पर स्थिर न रहना इस अर्थ के लिए कौन सा उपयुक्त? धरती पर पांव न पड़नो, पांव में शनिचर होना, पांव के नीचे से जमीन खिसकना या फिर पांव उखड़ना। तो आप एक कहे कि पांव में कहीं कहीं शनिचर लागूड़ो है, एक जगह टिक्के को नहीं, कहीं है पांव में शनिचर होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेढ़ी उंगली से घी निकालना मुहावरे का उपयुक्त अर्थ क्या है? देखो ये आपको इसलिए भी पढ़ने चाहिए क्योंकि आप ये सोचिए कि आपको घर पे अगर मुहावरे पढ़ने के लिए बोलते हैं तब आप पढ़ते नहीं, कम से कम इसी बहाने जो ये मुहावरे क्लियर हो जाते हैं। टेढ़ी उंगली से घी निकालना मुहावरे का उपयुक्त अर्थ क्या है? कठिन परिश्रम करना, क्रोध भड़कना, वश में करना, चालबाजी से या बल पूर्वक काम जो है वो निकालना। बताओ देखिए, तो टेढ़ी उंगली मतलब टेढ़ी उंगली, उंगली को टेढ़ा करना पड़ेगा, मतलब थोड़ी होशियारी दिखानी पड़ती। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊंचे पद पर बैठे व्यक्ति को क्या नहीं होना चाहिए? इस वाक्य में रिक्त स्थान, कान का कच्चा, किताबी कीड़ा, बात का धनी या सोने में सुहागा। आप जानते हैं ऊंचे पद पर बैठे व्यक्ति को कभी कान का कच्चा नहीं होना चाहिए, वरना लोग नीचे ले आते हैं। नेक्स्ट है, अमरदीप ने कारखाना खोला तो मित्रों ने आने वाली परेशानियां गिनाई, तब उसने कहा कि रिक्त स्थान में उपयुक्त लोकोक्ति क्या होगी? तब उसने कहा कि अमरदीप ने कारखाना खोला तो मित्रों ने अपनी आने वाली परेशानियों को गिनाया, तो उनके मित्रों ने कहा कि जाको राखे साइया मार न सके कोई, खिसियानी बिल्ली खम्बा नोचे पर उपदेश कुशल भूतेरे, ओखली में सिर दिया तो मूसलों से क्या डर। तो उसने कहा कि ओखली में जब सिर दे ही दिया है तो मूसलों से अब नहीं डरना।
नेक्स्ट क्वेश्चन, काठ की हांडी दोबारा नहीं चलती। याद रखना, धोखा एक बार किसी के साथ तुम लोगों ने कर लिया है ना, तो दोबारा फिर वो आदमी कभी शक्ल भी नहीं देखता। काठ के बर्तन केवल एक बार खाना बनाया जा सकता है। कपट व्यवहार बहुत दिनों तक सफल नहीं होता। खाना बनाने में काठ के बर्तन काम में नहीं लेने चाहिए। खाना बनाने में धातु निर्मित बर्तन ही काम में लेने चाहिए। खैर अपन तो उत्तर मिल गयो, कपट व्यवहार बहुत दिनों तक नहीं चलता। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखो, किस विकल्प में मुहावरे का सार्थक प्रयोग हुआ है? 91, बहुत ही बढ़िया है। अब बस थोड़े से क्वेश्चन और हैं, उसके बाद विराम चिन्हों के प्रश्न आएंगे। पंडित जी को उपदेश देकर तुम सूरज को दीपक, सूरज को दीपक दिखाने का कार्य कर रहे हो, प्रयास कर रहे हो। यज्ञ करते समय आग में घी डाला जाता है। कुछ अन्य जीव भी गिरगिट की तरह रंग बदलते हैं। मिठाई देखते ही मुंह में पानी भराया। ये तो क्या प्रश्न पूछे, सार्थक प्रयोग किसमें हुआ है? तो सार्थक प्रयोग तो किसमें हुआ है? दिखा है मुहावरे के हिसाब से तो इसी में हुआ है। पंडित जी को उपदेश देकर सूरज को दीपक, सूर्य को दीपक दिखाना, मतलब पंडित जी को ही उपदेश दिया जा रहा है, तो ये तो एक गलत बात हो गई ना। किस वाक्य में मुहावरे का सार्थक प्रयोग नहीं हुआ? घर वालों द्वारा देरी से आने का कारण पूछने पर वह बगलें झांकने लगी। भैंस के आगे बीन बजाने से वह बिदक जाती है। चौकीदार के शोर मचाते ही चोर नौ दो ग्यारह हो गए। नौकरी छूट जाने के कारण मित्रों के आ, आगे हाथ फैला रहा है। देखो आप जानते हैं कि ये हम बोलते हैं भैंस के आगे बीन बजाना, तो क्या वास्तव में भैंस के आगे बीन बजाओगे और भैंस कहीं एकदम दूर न गया और बिदक गई, ये बात उसी की, तो एकदम गलत साफ नजर आ रही है। नेक्स्ट है, अपने वचन के अनुसार मेरे रुपए लौटा दो, नहीं तो मुझे तीन पांच करना आता है, टेढ़ी उंगली से घी निकालना आता है, छाती पर मूंग दलना आता है, दांत खट्टे करना आता है। तो आप जानते हैं इसका उत्तर क्या होगा, मुझे होशियारी से भी निकालना आता है। टेढ़ी उंगली, अगर सीधी उंगली से नहीं दोगे तो टेढ़ी उंगली करनी पड़ेगी। ताजमहल का अनुपम सौंदर्य देखकर सभी पर्यटक क्या हो गए? किस सभी पर्यटकों ने, सभी पर्यटक अपने मुंह मियां मिट्ठू बनते हैं, दांतों तले उंगली दबाते हैं, छोटे मुंह बड़ी बात करने लग जाते हैं, चैन की बंसी बजाते हैं। वो दांतों तले उंगली दबाते हैं कि इतना सुंदर भी कुछ हो सकता है क्या। नेक्स्ट है, किस विकल्प में लोकोक्ति का वाक्य सार्थक प्रयोग नहीं हुआ है? आप चलकर शहर में रहिए और आप वहां अध्यापक कार्य कीजिए, यहां तो आपकी विद्या की कोई कद्र नहीं, क्योंकि जंगल में मोर नाचा किसने देखा? जंगल में मोर नाचा किसने देखा है? तो ये सही लग रहा है। तुम जब तुम गांव में शहर में गांव से शहर में पढ़ने गए थे तब तो बड़े सरल थे, परंतु अन्य शैतान विद्यार्थियों के साथ रहकर तुम भी वैसे ही हो गए हो। सच है, चंदन की चुटकी भली गाड़ी भरने काट। फसल पककर तैयार है, मुझे बैल की बहुत जरूरत थी, इसलिए इसे दो हजार रुपये में खरीदा है, क्योंकि आंखों पर तो पलकों का बोझ नहीं होता। मोहन प्रातःकाल मजदूरों को बुलाने गया और उसने पूछा कि तुम लोग दरवाजा खुला रखकर अभी तक सो रहे थे। धनकू ने उत्तर दिया, क्या करें, गाय न बाछी नींद गाय न बाछी और नींद आवे अच्छी। क्या बात है, प्रश्न तो जोरदार है, लेकिन सार्थक प्रयोग बाकी सकलो तो ठीक है। देखो इनमें तो आ आ रही है कि भाई दरवाजा खुला रखा है, मतलब कोई चोरी वाली चीज ही को नहीं, फालतू क्यों डरे, तो गाय ने बाछी नींद आवे अच्छी, आ बात तो सच्ची है। फिर बाद में आवे कि फसल पककर तैयार थी और बैल की बहुत जरूरत थी, इसलिए दो हजार रुपये में खरीदा, तो ये मतलब सीधो आंखें पर पलका कोई बाहर कौन हुआ है, अब बात सही है। और शहर में रहिए और वहां अध्यापक का कार्य कीजिए, आपकी विद्या की कोई कद्र नहीं, क्योंकि यहां पर आपकी विद्या कोई कद्र नहीं, क्योंकि जंगल में मोर नाचा किसने देखा, तो आप वहां सही जगह जाइए ताकि आपकी विद्या की कद्र हो। ये बात भी बिल्कुल सही है। लेकिन ये जो है, जब तुम गांव से शहर में पढ़ने आए थे तब तो बड़े सरल थे, पर अन्य शैतान विद्यार्थियों के साथ रहकर तुम वैसे ही हो गए, सच चंदन की चुटकी भली गाड़ी गाड़ी भरा न काट, तो ये यहाँ बिल्कुल सेट नहीं बैठ रहा है। और इसी के साथ विराम चिन्ह स्टार्ट है। सही विराम चिन्ह वाला वाक्य बताओ, कौन सा इसमें से एकदम सही है। जो पत्र आज आया कहाँ है, जो पत्र आज आया कहाँ है, जो पत्र आज आया कहाँ है, जो पत्र आज आया कहाँ है। तो देखिए ये यहां नहीं आता, ये यहां नहीं आता और ये यहां नहीं आता। बात सीधी सी है, उत्तर ये यहां आता है। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट है, किस वाक्य में विराम चिन्ह का उचित प्रयोग नहीं हुआ है? बताओ देखिए, किस वाक्य में विराम चिन्ह का उचित प्रयोग नहीं हुआ है? सिंपल सा क्वेश्चन है। उचित प्रयोग नहीं हुआ इसका मतलब दिख रहा है, सामने ही दिख रहा है, आपने पहचान लिया होगा। भाई दो विराम चिन्ह यहाँ कैसे आ गए, बस बात यही है, उत्तर ये हो गया, बाकी सब सही है। यह दूर से, बहुत दूर से आ रहा है। प्रिय महाशय, मैं आपका आभारी हूं। मैं मनुष्य में मानवता देखना चाहती हूँ, उसे देवता बनाने की मेरी इच्छा नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखो, किसी नियम के पश्चात आने वाले उदाहरण सूचक शब्द जैसे से पूर्व किसी किस विराम चिन्ह का प्रयोग होता है, वो विराम चिन्ह कौन सा होता है बताओ देखें। अर्ध विराम होता है, निर्देशक होता है, कोष्टक होता है, कौन सा होता है? जैसे आयोजन तो फिर किसो हुआ है? निर्देशक ही हुआ है। किसो हुआ है? निर्देशक। नेक्स्ट है, जहां पर अल्प विराम के प्रयोग से भ्रांति होने की संभावना हो, वहां पर, जहां अल्प विराम के प्रयोग से भ्रांति होने की संभावना हो, वहां पर किस चिन्ह का प्रयोग करना चाहिए बताओ देखें। बढ़िया प्रश्न है वैसे तो। अल्प विराम के प्रयोग से भ्रांति होने की, अर्ध विराम, विस्मयादिबोधक, प्रश्नवाचक, योजक।
संभावना हो वहां पर। हाँ, बहुत ही बढ़िया प्रश्न है, बताओ देखें इसका राइट उत्तर क्या होगा। शानदार प्रश्न है ये। वहां क्या होगा, वहां भ्रांति हो ना, वहां अर्धविराम का प्रयोग करना चाहिए। याद रखना, लैंग्वेज पढ़ लेना, अल्प विराम के प्रयोग से अगर भ्रांति हो रही है तो वहां पर आपको अर्धविराम का प्रयोग करना चाहिए। तुम कहां जा रहे हो वाक्य में किस चिन्ह, तुम कहां जा रहे हो वाक्य में किस चिन्ह का प्रयोग हुआ है? तो अब तो देखते ही पता लाग गया था ने कि किस चिन्ह रो प्रयोग हुआ है। और किसो है? प्रश्न सूचक। किसका है? प्रश्न सूचक। बस पचास क्वेश्चन और है, बहुत हिम्मत की है आज तो। द्वंद्व समास के दोनों पदों के बीच किस चिन्ह का प्रयोग होता है? विराम चिन्ह, योजक चिन्ह, अर्धविराम या फिर अल्प विराम। तो समास के द्वंद्व समास के बीच में किरो प्रयोग हुआ है? बिरो वह योजक चिन्ह रो। किरो वह योजक चिन्ह रो। नेक्स्ट है, कोष्टक में अंकित जो एक चिन्ह आपको दिखाई दे रहा है ये रहा। विराम चिन्ह का इनमें से एक नाम गलत है, वह यानी इसके तीन नाम हैं और एक नाम नहीं है, आपको वो एक नहीं है वो पहचानना है और आपने बिल्कुल सही पहचाना है। इसको विस्मरण चिन्ह कहते हैं, हंसपद कहते हैं, काकपद कहते हैं, इसको योजक चिन्ह नहीं कहते हैं। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? योजक चिन्ह। बाकी तीनों इसके नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी कठिन शब्द को अगर स्पष्ट करना है तो किस विराम चिन्ह का प्रयोग होता है? बताओ देखिए, किसी कठिन शब्द को अगर प्रयोग करना है तो किसका प्रयोग होता है? तो वो होता है, किसका होता है? वो होता है कोष्टक। किसका होता है? कोष्टक। नेक्स्ट, आकाश पाताल के बीच जो लगने वाला चिन्ह है कौन सा है? ये रहा। इस चिन्ह को आप लोग किस नाम से जानते हैं? आकाश, ये जो चिन्ह ये है योजक। योजक चिन्ह के थोड़ा प्रश्न ज्यादा दे दिए, खैर किसी में ज्यादा नहीं दिए, बीच में कईयों का आया कि इसका उत्तर कौन सा नहीं होगा, वहां ऑप्शन था योजक। नेक्स्ट है, किस क्रमांक के वाक्य में सही विराम चिन्ह लगा हुआ है? बताओ देखें। जो परिश्रमी होते हैं वही सफलता प्राप्त कर सकते हैं। पानी हमारा जीवन है, हवा प्राण है और अन्न हमारी शक्ति है। मित्रों आज मैं आ रहा हूं, हाँ मैं यह काम अवश्य करूंगा। इसमें कौन सा सही विराम चिन्ह का प्रयोग कहाँ है? बताओ देखें। तो देखो ओ एक ही सही है, बाकी सही को नहीं, क्योंकि जी अठो मित्रों है तो अठो विस्मयादि बोधक नहीं, अठो वासी कोमा आसी ठीक है मित्रों आज मैं आ रहा हूं, हाँ मैं यह काम अवश्य करूंगा। गौरव गाथा इन दोनों शब्दों के बीच में लगा चिन्ह, ये तो ये गलत बात, ये प्रश्न मैंने वास्तव में थोड़ा ध्यान नहीं दिया, ये एक जैसे प्रश्न आ गए, योजक के ज्यादा आ गए प्रश्न। किसी के कथन को उद्धत करते समय विराम चिन्ह की आवश्यकता पड़ती है, वो कौन सा विराम चिन्ह है? किसी के कथन को अगर आपको उद्धृत करना है तो आप कौन सा चिन्ह लगाओगे? तो वो चिन्ह होगा विस्मयवाचक होगा, अवतरण होगा, प्रश्न हो जाए, निर्देश होगा। तो बिल्कुल आप इसका सही उत्तर दे रहे हैं, अवतरण का उद्धरण चिन्ह। कौन सा होगा? अवतरण का उद्धरण चिन्ह। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, लाघव चिन्ह का प्रयोग होता है।
जो लाघव चिन्ह है उसका प्रयोग होता है। उद्धरण के लिए, बड़े अंश के संक्षिप्त रूप लिखने के लिए, त्रुटि सुधार के लिए या फिर अभिवादन के लिए लाघव चिन्ह। तो मान लो कोई अगर लाघव चिन्ह लिखेंगे, जब बड़े अंश का संक्षिप्त रूप लिखना हो तब हम किसकी आवश्यकता पड़ेगी? लाघव चिन्ह की पड़ेगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे कि कोष्टक में दिए गए जो चिन्ह होते हैं, ये जो आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर कोष्टक में दिए गए चिन्ह, इनका उपयोग किस वक्त किया जाता है? अच्छा प्रश्न है ना। वाक्य में छोड़े गए स्थान पर दूसरे की उक्ति को उद्धृत करने के लिए, जहां वाक्य पूरा होता है या पढ़ते समय थोड़ी देर रुकने के लिए। बिल्कुल आपने एकदम सही उत्तर दिया है अब तक, और वो उत्तर यही है। वाक्य में जो छोड़ा गया अंश हो ना, उसकी जगह अभी हम तीन चार प्रश्न करके आए थे ना पहले, तो वहां पर ये इस तरह से छोड़ दिया था ना, तो छोड़े गए अंश के लिए होता है। नेक्स्ट है, कोष्टक में जो दिया गया एक शून्य आपको दिखाई दे रहा है इस प्रकार से, ये क्या है, इस चिन्ह का नाम क्या है? सिंपल सा क्वेश्चन है, इस चिन्ह का नाम क्या है बताओ। देखें 110 में सरल प्रश्न है लेकिन पता जरूर होना चाहिए। बताओ बताओ कौन सा चिन्ह है ये? मिल गया, लाघव चिन्ह। कौन सा है? लाघव चिन्ह। जिला शिक्षा सूचना प्रणाली विकसित की गई है, किसने विकसित की जिला शिक्षा? जिला शिक्षा सूचना प्रणाली किनके द्वारा विकसित की गई है? न्यूपा, भारत सरकार, अब दोनों राज्य सरकार द्वारा या किसके द्वारा? तो बिल्कुल आप इसका उत्तर देखेंगे अ व ब दोनों। इसका उत्तर क्या होगा? अ और ब दोनों ही इसका उत्तर होंगे। ब्रॉडकास्टिंग, अगला प्रश्न क्या आएगा मैं पहले से बता रहा हूं, आईसीटी का प्रश्न है। ब्रॉडकास्टिंग याद रखें। लेट ये देखिए, मतलब ये जो किस तरह से याद रहते हैं, कई बार क्या होता है कि पेपर को तीन से चार बार रीड करते हैं ना, मैं आपको कहता हूँ याद करना पड़ता है, याद हो जाता है कि मैं कई बार बहुत बार आपको मैं पेपर में अगले प्रश्न के बारे में बता देता हूँ कि अगला प्रश्न इस टाइप का आने वाला है, विराम चिन्ह के प्रश्न यहाँ आएंगे, इस प्रश्न के बाद विराम चिन्ह, बार बार गलतियां ना रहे। अब ये जो चिन्ह वाली गलती है तो टाइपिंग मिस्टेक है, प्रश्न पेपर में कोई गलती ना रहे, इस चक्कर में क्या करते हैं हम चेक करते हैं, और चेक करने के बाद पता रह जाता है कि हाँ कहाँ कौन सा प्रश्न दिया हुआ है। ब्रॉडकास्टिंग नेटवर्क जो है किसका उदाहरण है? स्टार टोपोलॉजी, बस टोपोलॉजी, ये तो प्रश्न पहले भी आया था एक दिन, मैंने दिया हुआ प्रश्न है पहले, बताओ देखिए कौन सा प्रश्न है, ये दिया था, इसका उत्तर भी मैंने आपको बताया था, point to point topology. Next, सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी आखिर है क्या? रामायण तो आया नहीं, क्या चीज है कहीं? ये प्रभावशाली सूचना की प्रक्रिया है, प्रदत्त एकत्रीकरण की प्रक्रिया है, मूल्यांकन की प्रक्रिया है या आंतरिक तकनीकी प्रक्रिया है? तो सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी जो है वो प्रभावशाली एवं सूचना की प्रक्रिया है।
यह अधिगम तथा मूल्यांकन को जोड़ता है। कौन? यह अधिगम तथा मूल्यांकन को जोड़ता है। यह स्व अधिगम तथा स्व मूल्यांकन का प्रकार है, अतः इसके द्वारा सीखना है। क्या सीखना? मनोवैज्ञानिक, शैक्षिक, सामाजिक या फिर व्यक्तिगत? बताइए देखें किस प्रकार का सीखना कहलाता है ये। तो ये जो भाई अधिगम शब्द आ गया ना, अधिगम शब्द आते ही आप दूसरी ओर जाओ ही मत, आप दूसरी ओर आपको जाना ही नहीं है। मनोवैज्ञानिक। नेक्स्ट है, उपचारात्मक शिक्षा की जरूरत होती है मंद बुद्धि बच्चों के लिए, पिछड़े बच्चों के लिए, सामान्य बच्चों के लिए या इनमें से सभी बच्चों के लिए। बताओ देखें, उपचारात्मक शिक्षक की जरूरत होती है कब होती है? उपचारात्मक शिक्षा की जरूरत होती है कब? 115 नंबर क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है भाई। आप जो भी उपचार करोगे वो इनका इनका ये तो जरूरत तो सबके लिए पड़ सकती है भाई, है ना? हाँ बिल्कुल, ये तो सबके लिए जरूरत पड़ सकती है क्योंकि उपचार, लेकिन सामान्य बच्चों का क्या उपचार करोगे, यहाँ मुझे डाउट हो रहा है भाई। ये जो तीसरा देखो, हो सकता है मेरी जानकारी थोड़ी कम, सामान्य बच्चों का भी उपचार होता है क्या? मंद बुद्धि पिछड़े ये तो समझ आ रहा है, चेक करना भाई इसको थोड़ा सा, बाकी क्योंकि दो तो होते हैं तो फिर अपने आप इनमें से सभी के लिए होगा ही होगा। ये दो होते हैं तो होते हैं, फिर फिर सभी के लिए उत्तर तो राइट ही है, फिर भी एक बार चेक कर लेने में कोई बुराई नहीं है। ई पाठशाला क्या है? अच्छा प्रश्न है। ई पाठशाला क्या है? मानव संसाधन विकास मंत्रालय सीआईईटी तथा एनसीईआरटी द्वारा विकसित एक पोर्टल ऐप है। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर द्वारा विकसित पोर्टल ऐप है। सीबीएसई द्वारा विकसित पोर्टल ऐप एनसीटीई द्वारा विकसित। तो बिल्कुल ये तो बहुत सबको पता है कि ये मानव संसाधन विकास मंत्रालय सीआईईटी तथा एनसीईआरटी द्वारा विकसित एक ऐप है, एक पोर्टल है। क्या नाम है उसका? ई पाठशाला। निदानात्मक परीक्षण के बाद जरूरत पड़ती है किसकी? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, शिक्षक नहीं है ये, शिक्षण है। क्या है? निदानात्मक परीक्षण के बाद भाई पहले तो समस्याओं का निदान कीजिए, निदान हो गया उसके बाद क्या कीजिए? उपचार कीजिए। क्या करना है आपको? उपचार करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, उपचारात्मक शिक्षण से आखिर बच्चों को लाभ क्या होता है? छात्र की शारीरिक, भावनात्मक और भावात्मक सामाजिक क्षमताएं विकसित होती है क्या? बोला हाँ होती है। छात्र कुसमायोजन से बचते हैं क्या? बिल्कुल बचते हैं। अन्य छात्र अरुचिकर वातावरण से बचते हैं क्या? बिल्कुल बचते हैं। ये सभी विशेषताएं, इससे सभी लाभ होते हैं उपचारात्मक शिक्षण से। निदानात्मक परीक्षाएं ली जाती है, बताओ देखिए, किसकी ली जाती है, किस लिए ली जाती है? प्रतिभाशास्त्री, प्रतिभाशाली छात्रों का पता लगाने के लिए, छात्रों की कमजोरी का पता लगाने के लिए, छात्रों के मानसिक स्तर को जांचने के लिए या मूल्यों का पता लगाने के लिए। बताओ देखें किस लिए ली जाती है? तो सिंपल सी बात है, जो छात्र होते हैं उनकी कमजोरी क्या है उनको जानने के लिए हम निदानात्मक परीक्षाएं लेते हैं और जब हमें छात्रों की कमजोरी के बारे में पता लग जाता है तब हम उसका उपचार करते हैं। निदानात्मक परीक्षण का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? आखिर इसका कि क्यों किया जाता, उद्देश्य क्या है? अभी सेम प्रश्न वही था, बस लैंग्वेज चेंज की है। छात्रों की कमजोरियों को पता लगाना, कक्षा के सभी विद्यार्थियों को उपलब्ध स्तर, अध्ययन के प्रति छात्रों की रुचि को विकसित विकास करना या छात्र के ज्ञान का मूल्यांकन करना। सेम वही प्रश्न है, दो बार एग्जाम में आए बार दोनों बार लैंग्वेज चेंज की है, बाकी कोई चेंज नहीं है, इसीलिए ये प्रश्न आपको वापस उठाया है। नेक्स्ट है, भाषा के संदर्भ में निदानात्मक परीक्षण का उद्देश्य है क्या है? भाषा के संदर्भ में निदानात्मक परीक्षण का उद्देश्य क्या है? बच्चों को विविध, बच्चों को विभिन्न श्रेणियों में विभक्त करना, बच्चों की भाषा प्रयोग संबंधी कठिनाइयों के संभावित कारणों की पहचान करना, ठीक है, बच्चों हेतु भाषा प्रयोग के अवसर जुटाना और बच्चों की अगली कक्षा में जो है प्रोन्नत करना, मतलब आगे बढ़ाना। बताओ देखें क्या राइट उत्तर हो जाएगा। तो ये निदानात्मक परीक्षण का उद्देश्य होता है बच्चों की भाषा प्रयोग संबंधी कठिनाइयों के संभावित कारणों की पहचान। देखिए तीन प्रश्न एक ही बात को स्पष्ट करने के लिए आ रहे हैं और सिर्फ लैंग्वेज चेंज की जा रही है, बात ये भी सेम कर रहा है, क्योंकि खैर अपना इसमें टॉपिक यही था तो मुझे एक ही टॉपिक से प्रश्न बनाने थे तो इसलिए थोड़ी दिक्कत आई, लेकिन फिर भी निदानात्मक परीक्षण के संदर्भ में सत्य कथन क्या है बताओ देखें। ये संपूर्ण पाठ्यक्रम पर आधारित प्रश्न होते हैं, क्षेत्र व्यापक होता है, प्रश्नों के उत्तरों पर अंकन किया जाता है या परीक्षण विश्लेषणात्मक होता है। तो याद रखें निदानात्मक परीक्षण के संदर्भ में सत्य कथन यह है, इसका क्षेत्र कैसा होता है? क्षेत्र व्यापक होता है। क्या होता है? क्षेत्र व्यापक होता है। नेक्स्ट है, देखो आप थोड़ा बहुत तो समझ गए होंगे कि जो स्टार्टिंग में एनर्जी थी उस एनर्जी में कहीं ना कहीं थोड़ी सी कमी तो आई है और आती भी है। चार घंटे अगर नॉन स्टॉप अकेले कमरे में बस बोले जाओ बोले जाओ तो थोड़ी सी एनर्जी में कमी आती ही है, लेकिन फिर भी कोई बात नहीं, आपको दिक्कत नहीं आनी चाहिए। और मुझे लग रहा है कि अगर मुझे इतने से प्रॉब्लम हो रही है तो ये क्लास जो है वो रात को नौ बजे अपलोड करें या नहीं करें, देखूंगा। मैं अभी टेलीग्राम पर एक पोल करवाऊंगा और ये पोल मिल जाएगा आपको, फिर मैं अपलोड करूंगा, ऐसा नहीं करूंगा क्योंकि मुझे लग रहा है डाटा भी खत्म हो जाएगा आपका, एक क्लास देखोगे तब तक काफ़ी कम हो जाएगा, फिर आप कैसे करोगे, इतना सोचना पड़ेगा। कल भाई तैयार हो गई ना, इससे ये फायदा है कि चलो सुबह अपलोड हो जाएगी। एक समावेशी कक्षा में भाषा शिक्षण की समस्या क्या है? एक समावेशी शिक्षा में भाषा शिक्षण की समस्या क्या आती है बताओ देखें। उपयुक्त भाषा परिवेश का निर्माण न हो पाना, उपयुक्त पाठ्य सामग्री का अभाव, ये तो नहीं है। विद्यार्थियों की योग्यताओं में भिन्नता, विद्यार्थियों में असमान रुचि होना। भाषा शिक्षण की समस्या, ये भाषा शिक्षण की समस्या नहीं, नहीं, नहीं। भाषा शिक्षण की समस्या पूछ ली इसने, निर्माण न हो पाना, ठीक है, जबकि निर्माण होता है। उपयुक्त पाठ्य सामग्री का अभाव, जबकि क्या रहता है, भाव। मतलब ये समस्या नहीं है, ये समस्या नहीं है, ये समस्या नहीं है, इसकी समस्या होगी विद्यार्थियों में असमान रुचि का होना, विद्यार्थियों में असमान रुचि का होना, ठीक है ना। भाषा शिक्षण की समस्या क्या है कि विद्यार्थियों में असमान रुचि होती है। भाई आप भाषा शिक्षण, लैंग्वेज का शिक्षण दे रहे हो तो अब सारे विद्यार्थियों की रुचि उसमें थोड़ी होती है। ये सबसे बड़ी समस्याओं में एक समस्या है। कहने का कई बार प्रश्न समझने में हमारी दिक्कत होती है। वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द कौन सा है? वर्तनी की दृष्टि से अशुद्ध शब्द कौन सा है बताओ देखें, कौन सा है वर्तनी की दृष्टि से? पुनरोक्ति, मुझे तो पहला ही अशुद्ध लगा सर, बिल्कुल हो सकता है सही, आगे भी देखो, कभी भी आगे देखे बिना फैसला न कीजिएगा। बताओ समिति क्या सही लिखा है? समिति होता है या समिति होता है? प्रतिनिधि या मृत्यु उपरांत? तो बिल्कुल आपने एकदम सही पहला ही उत्तर देख लिया था, और वो होता है पुनः धन उक्ति, और शब्द क्या बनता है? पुनरुक्ति। क्या बनता है? पुनरुक्ति, ठीक है। नेक्स्ट, भाषा सीखने में जो त्रुटियां होती है, है ना, वो बताओ देखें, उन्हें कठोर, उन त्रुटियों को कैसे लेना चाहिए? कठोरता से लेना चाहिए, जल्दी से दूर किया जाना चाहिए, बच्चों की त्रुटियों को संकेत करती है, वे बच्चों की त्रुटियों को संकेत करती है। भाषा सीखने में जो त्रुटियां, वे सीखने की प्रक्रिया का स्वाभाविक हिस्सा होती है और जो समय के साथ दूर होने लगती है। ये बिल्कुल सही। भाषा सीखने में जो त्रुटियां होती है उससे संबंधित सही कथन ये है कि ये सीखने के भाई आप गलतियां करते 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 सीखते हो और एक दिन गलतियां समाप्त हो जाती है, तो ये अपने आप में क्या है, स्वाभाविक हिस्सा होती है। आप जो गलती कर रहे हो, इसीलिए मैं बोलता हूं आप जो क्वेश्चन कम सही कर रहे हो उससे घबराओ मत, ये त्रुटियों का हिस्सा है। कौन सी वर्तनी शुद्ध है? अभ्यर्थी, नित्योपदेश, द्रौपदी, सद, सदोक्ति। अब ये तो बहुत अच्छा प्रश्न है, देव उत्तर इसका बताओ देखें। सतधनुक्ति होगा, सदुक्ति होगा या कुछ और होगा? पहले तो नित्य गलत लिखा है कि नहीं लिखा है, यही गलती आ गई। और अभ्यर्थी होता है तो ये सही कौन सा है? द्रौपदी। नित्योपदेश, नित्योपदेश कौन सा शब्द शुद्ध है? सौजन्यता, बाहुल्यता, कीर्तिमान या फिर अशोक? अरे वाह, ऐसा प्रश्न भी मैंने दिया है, बहुत अच्छी बात है। बाहुल्यता नहीं, सौजन्यता नहीं, ये हलंत होगा क्या? अशोक, ये शुद्ध है अपने आप में। अब इसमें भी कोई कंफ्यूज हो जाए तो वो तो भाई के के बात करें, शुद्ध शब्द ज्येष्ठ, श्रेष्ठ, वरिष्ठ के का, तो आपको मिल गया उत्तर, मैं जानता हूं। देखो ये तो के का ही होता है, के ही कई, ज्येष्ठ वरिष्ठ श्रेष्ठ कौन सा सही है? तो शुद्ध ये है, बाकी ज्येष्ठ वरिष्ठ, ठीक है, वरिष्ठ नहीं होता, वरिष्ठ होता है।
नेक्स्ट, शुद्ध शब्द नहीं है, रुद्र, कैलाश, खरीदारी, चार दीवारी, एक शुद्ध नहीं है, बताओ देखें। ये तीनों ही शुद्ध हैं। चाहर दीवारी होता है, क्या होता है? चाहर दीवारी। क्या सही लिखा है क्या मैंने, बताओ देखें। चाहर दीवारी ये होता है, चार दीवारी नहीं होता। और ये जो गलत बता रहा है ना, उसे ध्यान में रखना, खरीदारी, खरीददारी नहीं होता, खरीदारी होता है, आप देख लेना, खरीदारी होता है। ये एक मेरे लिए थोड़ा सा विचित्र था, मैंने पहले ध्यान में नहीं, ध्यान नहीं दिया कभी। शुद्ध, ये भी देखो कौन सा शब्द शुद्ध है, ससुर, श्रीयुत, स्कूल और केंद्रीकरण। ये भी आप अगर मान लो जिसके पढ़ा हुआ है वही पहचान पाएगा, बाकी कोई पहचान नहीं पाएगा। अब देखो कई स्टूडेंट जो बीच में छोड़ के चले गए ना, उनको ये पता ही नहीं है कि अशुद्धि संशोधन भी है, अशुद्धि संशोधन की क्लास भी है, ठीक है। देखो शुद्ध ये है, केंद्रीकरण होता है, कभी भी केंद्रीयकरण नहीं होता है, इस बात को भी थोड़ा सा ध्यान में रखना। ये जो अगर कहीं का आपको केंद्रीयकरण लिखा हुआ मिले ना, तो वो गलत शब्द है, वो गलत होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुद्ध है? लघुत्तर, अनुग्रहित, शुद्ध पूछा है, लब्ध प्रतिष्ठित, उपलक्ष्य। ये क्या प्रश्न आ गया, गड़बड़ कर दी ना इस प्रश्न टाइप करते समय। हम्म, गड़बड़ तो कर दी। आप देखो लब्ध प्रतिष्ठित होता है, प्रतिष्ठित होता है, त नहीं आएगा। अनुग्रहित में ही बड़ी आती है, ठीक है, तो ये दो तो गलत है ही, ठीक है। और उपलक्ष्य तो सही लिखा हुआ है, लघुत्तर भी तो सही है, इसमें तो फिर वही बात हो गई, दोनों ही सही हो गए। इसमें तो फिर वही बात है, दोनों ही सही हो गए, लघुत्तर भी, हाँ इसमें तो दोनों ही सही हो गए। लघुत्तर भी देखो अभी बताता हूं आपको, लघु धन उत्तर ये सही है, और उपलक्ष्य, बिल्कुल उपलक्ष्य आपके दिमाग में आ रहा होगा सर उपलक्ष्य होता होगा, नहीं उपलक्ष्य गलत होता है, उपलक्ष्य गलत होता है, ये दोनों ही सही है भाई, आप चेक कर लेना चाहें आप, मैं ये नहीं कह रहा गलती नहीं है, जहां तक मैं समझ रहा हूं ये दोनों ही सही है उपलक्ष्य। शब्द के सही रूप का चयन कीजिए, तृष्णा, तृष्णा, तृष्ण और तृष्णा, कौन सा सही है? तो सही है तृष्णा। कौन सा सही है? तृष्णा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शब्द में वर्तनी सही है? गंधी, लिखिए, महत्व और अनाधिकृत। तो लैंग्वेज कहाँ मिल गया आपको सही? देखो ये जो शब्द है ना, ये होता है अनधिकृत होता है। क्या होता है? अन। क्यों होता है? क्योंकि अन प्लस अधि प्लस कृत ये होता है। तो और ये जो है ना, ये एकदम सही है, महत्व धन त्व, महत्व होता है। तो शुद्ध ये है। नेक्स्ट शुद्ध वाक्य बताओ। वह सब भले लोग हैं। भीड़ में चार जयपुर के व्यक्ति भी थे। भीड़ में चार जयपुर, खोटो हो गयो। मनुष्य ईश्वर की उत्कृष्टतम कृति है, वह सारे गुप्त रहस्य प्रकट कर देगा। तो जो रहस्य होता है वो गुप्त ही होता है, इसको कहने की जरूरत ही नहीं। ये एकदम सही चीज है, ठीक है। आप कहोगे सर उत्कृष्ट आना चाहिए, उत्कृष्टतम। देखो आप डिग्री पढ़ते हो ना अपने उत्तमावस्था, उत्तमावस्था में तम लगता है, इसलिए। विराम चिन्ह का सही उदाहरण कौन सा है? विराम चिन्ह का सही उदाहरण कौन सा है? यह पुस्तक अच्छी है। परहित सरस धर्म नहीं भाई। रमेश, सुरेश, महेश और वीरेंद्र घूमने गए। हाँ, कविता करूंगा। सिंपल सी, सिंपल सा प्रश्न है, लेकिन बढ़िया प्रश्न है। बताओ देखिए कौन सा है। मिल गया होगा उत्तर। 135 नंबर। कई बार ऐसे प्रश्न होते हैं जो हम छोड़ देते हैं। बताओ बताओ जल्दी बताओ कौन सा होगा। परहित सरस धर्म नहीं भाई, यही शुद्ध है। निम्नलिखित में से किसमें सभी शब्द शुद्ध हैं? बताओ देखें, सभी शब्द शुद्ध हैं। अच्छा प्रश्न है ये भी। षटमा षड़ा, सभी शब्द अशुद्ध पूछे हैं, मैं शुद्ध बोल रहा हूं। ये तो सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, प्रामाणिक ये भी, इसमें तीनों ही अशुद्ध है। क्यों? षण्मास, षडानन और श्रृंगार। नेक्स्ट, अनुशासन बाह्य नहीं है, भीतरी नियंत्रण है। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन। अनुशासन बाह्य नहीं है बल्कि भीतरी नियंत्रण है। अगर यहां पर बीच में कोई चिन्ह आएगा तो वो कौन सा होगा? बताओ देखें कौन सा होगा वो। सिंपल सी बात है, अनुशासन बाह्य नहीं है, भीतरी नियंत्रण है, तो वो होगा अल्प विराम। कौन सा होगा? अल्प विराम। अशुद्ध शब्द कौन सा? तत्व, पुनर्नवा, पुनर्नवा, उत्तीर्ण, आशीर्वाद। शब्द मिल गया अशुद्ध, आपने देखते ही पता लगा लिया होगा। ये कैसे होगा? पुनर्नवा होगा। यहां र को गलत, ये सही है, ये सही है, ये सही है, ठीक है। नेक्स्ट, समस्या के अर्थ को जानने की योग्यता वातावरण के दोषों, कमियों और रिक्तियों के प्रति सजग विशेषता है। यह किन बालकों के लिए होती है? जो समस्या के अर्थ को जानने की योग्यता रखते हैं, वातावरण के दोषों, कमियों, रिक्तियों के प्रति सजग मतलब सजग रहते हैं, वो बालक होते हैं, सृजनशील बालक होते हैं। कौन से बालक होते हैं? सृजनशील बालकों की। नेक्स्ट क्वेश्चन, अलग अलग सोच वाले पैटर्न उन बच्चों की पहचान करते हैं। किन बच्चों की पहचान करते हैं? अलग अलग सोच वाले पैटर्न उन बच्चों की पहचान करते हैं। जो पैटर्न होते हैं, अलग अलग सोच के जो पैटर्न, अलग अलग सोच वाले पैटर्न उन बच्चों के, किन बच्चों के? सृजनात्मक हैं बच्चों की पहचान करते हैं। जो बच्चे क्या हैं? सृजनात्मक हैं, उन बच्चों की पहचान करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस क्रमांक में सभी शब्द शुद्ध हैं? श्रृंगार, पुनरावलोकन, तो आप देखिए यह शुद्ध है, यह शुद्ध है, पुनरावलोकन होता है, आशीर्वाद अभी पढ़ के आए गलत है। पैतृक शुश्रूषा, अंतरराष्ट्रीय, अंतरराष्ट्रीय, जिजीविषा, प्रौढ़, अंतरंग, दाम्पत्य सौजन्यता और सौंदर्य। दाम्पत्य ठीक है, क्या पूछ रहा है? सभी शुद्ध है, शुद्ध पूछ रहा है ना? हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक, ओके। और ये तो गलत हो ही गया है ना, इसमें निकल गई, इसमें गलती निकल गई, ये रहा उत्तर। और आपने भी जहां तक समझ रहा हूं यही उत्तर दिया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? T E A C C H कार्यक्रम अधिकांशतः किस प्रकार के बालकों, बालक शिक्षण के लिए प्रयोग किया जा सकता है? किस प्रकार के बालकों के लिए प्रोग्राम चल रहा है? T E A C, T E A, T चुनना चाहिए है ना, T E S C H, teach, teach, okay. कार्यक्रम अधिकांशतः किस प्रकार के बालक के शिक्षण के लिए चलता है? तो वो चलता है श्रवण बाधारित मेधावी, मेधावी के लिए तो नहीं चलता कभी भी, श्रवण बाधारित बौद्धिक अक्षमता वाले या ऑटिज्म। तो इसका उत्तर क्या होगा? ऑटिज्म। आप बहुत से प्रश्न ऐसे आते हैं, बहुत से मतलब हर पेपर में पांच चार प्रश्न ऐसे आते हैं जो आप लोगों ने पढ़ नहीं रखे हैं, उनको पढ़ने का प्रयास करें। संपुष्ट कार्यक्रम जो होते हैं वो जारी होते हैं, बताओ दे, ये कार्यक्रम जो होते हैं वो किसके लिए जारी होते हैं? संपुष्ट कार्यक्रम जारी होते हैं कमजोर अधिगमकर्ताओं के लिए, प्रतिभाशाली बालकों के लिए, साधारण बालकों के लिए, शारीरिक रूप से अयोग्य बालकों के लिए। तो बिल्कुल आपने एकदम सही उत्तर दिया होगा, प्रतिभाशाली बालकों के लिए संपुष्ट कार्यक्रम जारी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किशोर अपराध के उपचार हेतु, किशोर अपराध के उपचार हेतु निम्न में से कौन सा तरीका सही है जो आप अपनाओगे? संगी साथियों के साथ रखा जाए, व्यावसायिक चिकित्सा दी जाए, बाल कारागार में भेजा जाए, उपरोक्त सभी। तो उपरोक्त सभी। अगर मान लो किसी ने अपराध कर दिया तो उन्हें संगी साथियों के साथ रखते हुए व्यावसायिक चिकित्सा दी जाए। व्यावसायिक चिकित्सा व्यावसायिक शिक्षा होगा ना, व्यावसायिक शिक्षा दी जाए। चिकित्सा क्या होती है? बाल कारागार में रखा जाए, ठीक है। दिव्यांग बच्चों की शिक्षा के लिए प्रावधान निम्न में के माध्यम से हो सकता है। किसका कॉल आ रहा है? ओके, हाँ, दिव्यांग बच्चों की शिक्षा के लिए प्रावधान, दिव्यांग बच्चों की शिक्षा के लिए प्रावधान निम्न माध्यम से हो सकता है। किस माध्यम से हो सकता है बताओ देखें। ये हो सकता है शिक्षा के लिए प्रावधान निम्न के माध्यम से हो सकता है, समकालिक, समाकलित, प्रगतिशील, केवल विशिष्ट स्कूलों की स्थापना, समावेशी शिक्षा। ये उसका उत्तर होगा समावेशी शिक्षा। दिव्यांग बच्चों की शिक्षा के लिए प्रावधान निम्न के माध्यम से हो सकता है और वो है समावेशी शिक्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो बालक स्कूल के जीवन के मध्य में अपनी आयु स्तर की, आयु स्तर की कक्षा से एक नीचे की कक्षा कार्य करने में असमर्थ हो, वह बालक किस श्रेणी में रखा जाएगा? उस बालक को आप क्या बोलोगे? पिछड़ा बालक बोलोगे, मानसिक रूप से मंद बालक बोलोगे, समस्यात्मक बालक बोलोगे, या माद्र, मादक द्रव्य का सेवन करने वाला बालक बोलोगे? तो वो बालक है पिछड़ा बालक। किस प्रकार का बालक है? पिछड़ा बालक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, दिव्यांगजन जो अधिकार अधिनियम वर्ष है वो कब लागू हुआ था? दिव्यांगजन का भी एक अधिकार है और ये अधिनियम वर्ष कब लागू किया गया था? तो ये 2016 में है या उन्नीस सौ बानवे, निन्यानवे, पचानवे कब है? तो बिल्कुल मैंने उत्तर बता दिया आपको पहले ही, 2016 में है। आज के कक्षाओं में छात्रा के बीच सांस्कृतिक, छात्रा के बीच सांस्कृतिक, जातीय और नस्लीय डैश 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 की एक विस्तृत श्रृंखला होने की संभावना है। नस्लीय सक्रियता, समा, समानताएं, विविधता, निरंतरता। तो यहाँ पे शब्द आएगा विविधता। विविधता की एक विस्तृत श्रृंखला होने की संभावना है। कक्षाओं में छात्रों के बीच, छात्रों के बीच, छात्रों के बीच सांस्कृतिक, जाति और नस्लीय विविधता की एक विस्तृत श्रृंखला होने की संभावना है। बिल्कुल आप ऐसे प्रश्नों को है ना दो तीन बार लैंग्वेज अगर पढ़ते हो ना तो आपका उत्तर गलत नहीं होगा। हाँ चलिए नेक्स्ट है, डैश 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 कक्षा में विकलांग बच्चों को शामिल करना अब एक विश्वव्यापी प्रचलन है, है कि नहीं है? तो विशिष्ट कक्षा में, गतिशील विद्यालय कक्षा में, नियमित कक्षा में या फ्लिप कक्षा में? बिल्कुल आप इसका सही उत्तर देंगे और नियमित कक्षा में। नियमित कक्षा में विकलांग बच्चों को आजकल जो शामिल किया जाता है ये एक विश्वव्यापी प्रचलन चल रहा है। और आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन है, बहुत ही आज तो मैंने दम लगा दिया भाई, आज थोड़ी थकान जरूर महसूस हुई, लेकिन सृजनशीलता के पोषण के लिए, सृजनशीलता के पोषण के लिए एक अध्यापक को निम्न में से किस विधि की सहायता लेनी चाहिए? ब्रेन स्टॉर्मिंग, विचारावेश, पाठ्यान विधि, दृश्य श्रव्य सामग्री या उपरोक्त सभी। तो इसके लिए उत्तर होगा दोस्तों ब्रेन स्टॉर्मिंग, विचारवेश विधि।
विचारावेश, विचार धन आवेश, विचारावेश। तो ये दोस्तों आपका, आपके आज 20 पेपर कंप्लीट हो गए 40 पेपर की बात की थी 20 पेपर कंप्लीट हो चुके हैं, जिसमें 15 इंटू छः, पंद्रह छः नौ सौ क्वेश्चन के ये छः पेपर हैं, और इससे पहले चौदह इंटू सौ, यानी लगभग कितने क्वेश्चन हो गए? चौदह इंटू सौ, चौदह सौ क्वेश्चन है ना? तो आप देख लीजिए, लगभग हम चौबीस सौ क्वेश्चन, चौबीस हो गए क्या? एक हज़ार, तेईस सौ तेईस सौ क्वेश्चन अब तक कर चुके हैं। चार हज़ार क्वेश्चन का आपसे वादा किया हुआ था, सत्रह सौ क्वेश्चन और करवाने हैं और सत्रह सौ क्वेश्चन और करवा के रहूँगा, ठीक है? तो बहुत बहुत धन्यवाद। हम, मैं बता दूं, मैं बता दूं, मैं बता दूं, हम, मैं सेट की जो है वो तो आप कर ही रहा हूँ, आप सबको सूचना है ही, बहुत हर पेपर में बताता हूँ। साथ ही कल की क्लास केवल शब्द शक्ति की आएगी, कल पेपर नहीं होगा, पेपर परसों होगा, ठीक है? कल की क्लास केवल शब्द शक्ति की आएगी। तो तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।